ये वि大 को स्टाट करते हैं हैतो चोटिए एर हम यहाँ स्टाट करते ह्याँ सबसे पहले क्योट से प्लिए क्यृएड में यह चो है इसकी लैंद होती है यह ब्रैत हो और यह ऐसा गर क्योड़ करना हो तो य Africa एल और एल और एल है और वी ए ना तो टो एल फल्स वी हो जाता है अब हम बात करते हैं क्योंगा घंक की जिए इसी तरह का जो है यहाफो थायर सामने वाला यह देखें तो केवल इसक्तरह का ही कर्फ़सेरिया को हम S Ś यह कहते हैं और सर्फ़सेरिया को Tech्ट में बात करें तो सर्फ़सेरिया में आपको इदर का छोड़ दिएमने मैं उफनक्य मबाल टाऊंग को यह कर्फ़सेरिया बना जिए यह इदर नीचे का यह फैंडॉड नहीं करना है केबल इस दीवार का और इदर वाले पॉट्शन का इसका और इसका और इसका यानि कि यह होगा L into H अब L into H एक यह है एक इदर भी पीछे है यह है तो 2L into H हो जाएगा और एक यह ले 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 यह सामने वाला B into H ठीक है भी तो हम बात करें तू यह एल इन टू एच यह भी टू टाइम्स होगा है ना तो अगर हम बात करें H L into H LH और एक क्या ले ले लें यह ले लें ये यह तो दो दो दीवारं यह हो गई Pay कि और वाओन ओकिन नीचे का और उपर का बेस जोन देना तो यह वाला जो है हम झाले ले लीने बी इंटू 8 मैस फिरस्टी एन्टू 9 ऐस अब देखिए दोनों में कामन है तो हम यहाँ लगा देंगे एच और और बी अंदर नहीं तो देखिए इसका परीपीर है सिसी मिलता है 12 पिलस बी इंटू एच कर देंगे तो क्या जागा कर दो कर लिए कर लिए हैंना सिम्पल इस थरह से आप लर्ण कर लेंगे टोटल सरफेस एरिया क्या होता है उतल सरफेस है अब यह आपर वाला पॉर्शन छोड़ दिया था यह कुछ नहीं छोड़ना है पूरे सिक्स है शिक्स है सिक्स का हमें लेना है तो सबकी टू है इसलिए हमने आप व्यव के लघन कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं हम ये है square ठीक है, square के बारे में भी आपने सुना होगा square भी L into B ही होता है लेकिन उसकी side जो है यकल होती है L भी उतना ही होता है, उतना ही B होता मनली ये A है, तो हम A square रैट कर सकते हैं और दूसरी चीज़ हम इसको रैट कर सकते है side square, इसका जो area होता है किसका square का, ठीक है और इसका perimeter होता है, चार चीज़े निकालनी चारो पंटेगी वरावन इसकी चारो दीवारे तो 4A, 4 into 7 भी कह सकते हैं, ठीक है, तो इसका क्या निकालाएगा perimeter, अब बात करें हम cube की ठीक है, तो cube भी जो है जितनी इसकी L होती है है, उतनी ही उसकी B होती है और उतनी ही इसकी ये H होती है यानि कि माल लिजे ये A है और ये भी A है और H भी A है सब A है, तो इसका curve surface area हमें 4 तरप का निकालना है तो 4A square कर देंगे और सभी 6 का निकालना है तो 6A square कर देंगे, तो total surface area ये क्या हो जाएगा, इसका 6A square यानि कि CSA इसका 4A square होगा, TSA 6A square होगा और इसका volume होगा A cube यानि कि L into B into H तो हम तीनों को जब एक ही चीज़ है तो इसको A cube रैट कर सकते हैं, ये भी cube unit में रैट करते हैं, ठीक है चली आगे बढ़ते है इसके बाद हम फिर से मिलते हैं, सर्कल से थोड़ी दिन पहले ही, आप जो है study कर रहते सर्कल की, इसका area pi r इसवार होता है और इसका circumference ये क्या होता है, 2 pi r ठीक है, इस सर्कल का u यहाँ पर होने वाला cylinder में इसलिए हमने circle के बारे में फिर से थोड़ी सी बात कर ली, अब देखिए ये इस तरह का cylinder है, cylinder भी एक जो है, ऐसा होता है, इसमें इधर भी circular होता है, और इधर भी circular होता है, बाकी ये curved area होता है, ठीक है तो ये solid होते है, solid के बारे में बताया गया, solid cylinder हो solid कौन, अगे बढ़ेंगे हम, अभी इसका देखिए curved surface area C, ऐसे क्या होता है, C, ऐसे, के बाल जो 2 pi r इसका circumference होता है, इसमें h से multiply कर दें, यानि 2 pi r h हो जाएगा, है ना 2 pi r h कर दिया, तो ये क्या हो जाएगा, इसका curved surface area न है, इसकी ये circumference की length होती है, है ना, circumference की length 2 pi r क्या होती है, circumference की, और इसकी height की multiply करके, हम curved surface area find out कर सकते हैं, इसके बाद total surface area निकालेंगे, ठीक है, total surface area हम करेंगे, एक तो ये curved वाला सारा, और ये जो circular है, circle जैसा, दो circle है, निकी, दोनों circle, एक circle का area pi r square होता, दोनों का हो जा तब ये बन जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर देखे, 2 pi r और 2 pi r कामन ले लिया, तो इदर से h आया, और यदर से r square है, एक r बाहर आ गया, तो एक r अंदर रहाएगा, तो h plus r, तो इसका फार्मूला हो गया, 2 pi r in bracket h plus r, इसका volume find out करने के लिए, pi r square का, यानि ये जो है, जो area होता है, circle का, उसकी h से multiply कर देंगे है, तो pi r square h इसका volume आ जाएगा, volume का मतलब इसमें कितनी चीज़ जाएगी, कितना पानी भर सकते हैं, कितना सामान भर सकते हैं, कितना गयोंचाबल, जो भी चीज़ जानी जाती है, ठीक है, इसके बाद हम द radius होता है, और ये जो है, slant height, इसकी जो तिर्ची वाली उचाई, इसको हम L कहते हैं, L से denote करते हैं, तो अब देखिए, इसका जो curve surface area अगर निकलना हो, c i se, तो ये होता है, pi r, pi r और L से multiply कर देते हैं, ठीक है, pi r की किस से multiply कर देते हैं, L से, इसकी multiply कर देंगे, तो ये curve surface area निकला आएगा, और L को निकलने का भी formula यहाँ पे है, L देखिए, होता कैसा, ये अगर हम बात करें इसकी, तो ये एक right triangle बन जाएगा, यहाँ पे 90 degree का triangle बनेगा, ठीक है, तो right triangle बनने के बाद, जब हम L निकालना हो, यह सबसे बड़ी side होती है, इसका square is equal to होगा, इसका square plus is equal to होगा, तो इसको हम रैट कर सकते हैं, L is equal to root h square plus r square, इस तरह से हम L find out कर लेते हैं, अब बात करते हैं, इसके total surface area की, ठीक है, total surface area हम क्या होगा, एक त circular part है, उसका area, ठीक है, तो यह जो है pi r l में हम pi r square और add कर दें, क्योंकि इसका area जो होता, circle का वो pi r square होता है, तो इस तरह से इसमे add कर दें, यह बन जाएगा, pi r को common ले लेंगे हम, pi r common लिया, हमने यह इदर से l आया, इदर से r square है, एक आर बाहर आगे, एक आर अंदर रह जाएगा, तो pi r into l plus r, इस तरह से इसका हम tse find out कर सकते हैं, volume का इसका formula होता है, 1 by 2, sorry, 1 by 3 pi r square h, 1 by 3 pi r square h, इसके बाद बढ़ते हैं, इस फेर की तरह, यह देखिए, इस फेर देख रहा है हमें, यह एक ball जैसा होता है, ठीक है, जो ball जैसे ठोस होता है, ball जैसा solid ची, उसको ह हम, इस फेर बोलते हैं, इसका curve surface area और total surface area एक ही होता है, जो 4 pi r square होता है, 4 pi r square, यह एक ऐसी चीज़ है, जिसका total surface area और curve surface area एक ही जैसा होता है, same to same, क्योंकि इसमें, तो सभी एक ही जैसा है, कि दर से भी देखो है न, और इसका volume जो है, वो 4 by 3 pi r cube होता है, 4 by 3 pi r cube, इसके ब बॉल को अगर आदा आदा बीस से काड़ दे जाए, या कोई और जो इस फेर है, वो इसको 20 से काड़ दे जाए, आदा कर दे जाए, तो हम उसको hemispair बोलते हैं, जैसे की circle का आदा कर देते हैं, semi circle बोलते हैं, लेकिन हम इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इसको कर देंगे जो स्पेर का होता है फोर पाइयार स्कॉर इसको हम कर देंगे टू पाइयार स्कॉर 승 कर देंगे इधर का यह सर्कुलर पार्टी केंहीं कि इसमें हम पाय gravity कर देंगे तब यह हो जाएगा टू पायर है कि इसका जो सर्फेस होसा होगा वह गाथwe चुर्फे स्कोयण ठीक है अब मत आट वाल्यूम की नियुक्त आधिator क्रहोंनने कि तो यह रहे फामूलाज जो आपको बहुत ही इंपोर्टेंट है इनके बिना आप कोई क्वेस्टन नहीं कर पाएंगे इनको आप बार-बार रिवायच करें खूब करें तभी आप कर सकते हैं बाकी कुछ और चीज़ें भी आएंगी जो जब जब जरूरत पड़ेगी हम एक्सरसाइज कराएंगे चैप्टर कराएंगे तब आपको बताते जाएंगे उनको आप तब लॉर्ण करते जाएं ओके डियर थैंक्यू फार वाचिंग डिस व्यूट तो ठीक है नहीं स्टेट किया गया नहीं पता गया है तब तक हम पाई की वैलू 22x7 रखेंगे लिए क्वेश्चन नमबर बने टू क्यूब्स इच और वाल्यूम क्यूब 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 सेंटीमिटर और जोएंड टो एंड एंड यह जिनकी दो क्यूब को बाल्यूम ज रिजल्टिंग क्यूबड अब उनका जो है जब दोनों को जोइन कर दिया गया तो वह कोवाइड बन गया तो जो भी रिजल्टिंग कोवाइड बना है उसका हमें सरफेस एरिया पैंड और करना है ठीक है इसको समझाता हूं मैं सॉल्व करके आपको पेपाप पे तो है कि गया एक और है कि क्यूब और है इन दोनों को मिला दिए गया है एक सात रग ये गया है कि अधिक है इन को फूल जो यह एक साथ जब रखा गया है इस तरह से इनको जब जोड़ा गया है तो इसके रिजल्ट जो आया वह एक ऐसा बन गया तो इसके बराबर में रख दिया गया है तो उसमें उसका बनेगा क्यूब धो अंप के इस तरह से एक देर से जो है मैं थोड़ा थोड़ा रहा है यहां धूझे है कर जाक है तो इस तरहसा डद कि बटन कि रख दिए गया है यह वाली दान नहीं हो टो थोड़ा तो यह मानलों चीक शब्वीब जो सेड है वीस आईरिया दिया है का छी के-थे दो एस से हमें सिसके स्चाड़ पता रेंगे ए ए राईड क्या हूआ है एरिया क्यों अब यह सेंतिनीमीटर हैना अब यह क्यूब क्या होता संजय क्यूब एक्यूब जिससे करके 64 4 से कर दीजिए 4 बन जा 4 4 4 6 24 4 16 4 बन जा 4 तो यह 3 का एक पेर बन गया ठीक है 3 का पेर को यह 64 को मैं से राइट करता सकते हैं साइड की पॉबर 3 इस इकल टू 4 की पॉबर 3 पॉबर से पॉबर कैंसल हो जाएगा तो साइड कितना आ गया इस इकल टू 4 सेंटी मीटर 4 सेंटी मीटर यह है इसका यह भी 4 सेंटी मीटर सारी साइड जो है वह 4 सेंटी मीटर ना ठीक है इसकी height length breath जो है cube की सब एक ही ऐसी होती सब 4 4 हैं अब देखिए अब इसकी ये बात करें हम ये length की ये दब जो 2 cube बन गया है तो इनको ये cube बन गया है दोनों को पास पास में रखा गया तो इसकी ये भी 4 हो गई है तो यहां पर जो है resulting q-aid करेंगे resulting q-aid q-aid में क्या होगा जो height होगी वो तो आपकी 4 cm रहेगी ठीक है और जो b है breath वो भी 4 cm रहेगी बट जो length है l l हो जाएगी 4 पिलस 4 ये देखिए 4 पिलस 4 कितना हो जाएगा 8 cm अब हमें इसका निकालना है area surface area ठीक है तो हम यहां पर रैट करेंगे surface area of resulting q-aid resulting q-aid कैसे होगा जो फार्मूला होता है वो लगा देंगे ठीक है 2 l b पिलस l h पिलस b h ये फार्मूला होता है ठीक है अब इस फार्मूला से हम जो बैलू है वो पोर्ट कर देंगे 2 रैट कर लेंगे l की जगह पर हम 8 रैट करेंगे b की जगह पर 4 रैट करेंगे पिलस l उनकी जगह पर 8 रैट करेंगे और h की जगह पर भी 4 रैट करेंगे पिलस b की जगह पर 4 और h की जगह पर 4 रैट करेंगे ठीक है इसको solve कर लेते हैं simplify कर लिए बस आप calculation करके answer आजाएगा तो 284 रैट फॉर फॉर जा थर्टीटू और पिलस 4 फॉर जा 16 तो यह हो गया आपका जब इस 32 थर्टीटू और 16 को एड करेंगे तो यह हो जाएगा 80 ठीक है 80 और 2 का multiply करेंगे 160 cube square centimeter area जो है यह surface area और सब square centimeter वाल्यमन कर लेगा तो cubic centimeter or meter adjustment भी इसमें उसमें आएगा ठीक है बस हमें square और कुल का ध्यान रखना है volume क्यू में आएगा इस और area और surface area अगर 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 सरफेस एडियो हो चाहें तोटल सर्फेस एरिया हो सब स्कॉयर में ही आएगा इसका उनिट स्कॉयर हो ता ठीक है यह एंसर हो गया नेक्स्ट क्वेश्टन दिखते हैं क्वेश्टन नमबर टू अवेसल अवेसल इस इन फॉर्म आप हालो हेमिस्पेर मॉंट्टेड बाया हालो सिलिंडर है तो टॉटल हाउ पोप यह एक सिलेंडर मॉंट्टेड किया इस उसका उपर जोगा हो तोटल हाई आप यह थीच्प्वेसल की बो थर्टीं सिलिंडर करना है ठीक है फेपर बना के फिगर बना के समझाता हूं आपको ginger की जू बैसल है वो इस तरह का है ठीक जए है यहां पर यह इस तरह से हेमी स्पेयर हेमी स्पेयर क्या होता है जो अर्ध बुला होता है ठीक है यानि कि जो इस फेयर होता है उसका हाफ होता है हेमी स्पेयर इस तरह से है इसके बाद ऊपर जो है वो सिलेंडरी कहले है इस तरह से ठीक है इस तरह का बना हुआ है तो इसका जो diameter है इसका यहां से यहां तक का इसकी length वो है 14 cm और इसकी total height है यहां से लेकर करके और यहां तक की total height है वो है 13 cm यह है ठीक है अब इसकी दिखी इसका जो diameter यहां से हुआ है ना यहां से यहां तक यह ऐस तरह से हुआ ठीक है यहां से यहां तक कि इसका radius हो जाएग जरूगी तो बाकी जो यहां से यहां तक की distance बची वो इसकी height बचेगी cylindrical portion की है ना radius दोनों की एक ही रहे क्योंकि diameter तो same ही है तो यहां पर add करेंगे height of cylindrical portion height of cylindrical portion हमें निकालना है inner surface area of vessel तो यहां पर add करेंगे inner surface area of vessel is equal to क्या होगा इसका हम जो है curved CSA निकालेंगे curved surface area और यह जो cylindrical है उपर portion उसका भी CSA यानिए curved surface area फैंडाट करेंगे बस हमारा काम हो जाए ठीक है तो यह होगा CSA of cylindrical portion cylindrical portion पिलस CSA of hemispherical portion पिलस इसका होता है CSA of cylindrical portion इसका formula लगाएंगे और CSA of hemispherical portion दोनों का लगा लेंगे ठीक है तो इसका CSA होता है cylinder का 2 pi r और h पिलस इसका होता है 2 pi r square hemispherical का दोनों का हमने लगा लिया अब इसमें देखिए 2 pi r common है दोनों में 2 pi r common ले लिजिएगा 2 pi r common लिया तब इदर से 2 pi r इदर आ गया यह अंदर आ जाएगा h पिलस इदर से 2 pi r common है गट r square है न तो एक आ बहर आ गया एक आ अंदर रहाएगा h पिलस आर ओके अब इसमें जो है कि बैलू पूट कर दीजिए 2 into pi की बैलू राट कर देंगे 22 वाई 7 और रिडियस जो है 7 है गूर राट कर दिए h 6 है और r कितनी 7 ठीक है 7 से 7 हो जाएगा यह हो गया 44 into 6 और 6 और 7 कितना हो जाता है 13 ठीक है 13 और इसका multiply कर दीजिए 13 फोर्जा होते है 52 तो 572 square centimeter इसका जो है inner surface area हो गया बैसल का ठीक है आंसर हो गया next question देखते है question no.3 a toy is in the form of a cone of radius 3.5 cm radius जो है 3.5 cm है mounted on a hemispheres of same radius the total height of the toy is 15.5 cm find the total surface area of the toy तो toy है इसमें एक बना हुआ जिसमें एक कोनिकल पॉर्षन है कुछ हमिस्परिकल पॉर्षन है दोनों पॉर्षन का एक ट्वाय बना हुआ है उनका हमें तोल सेर्फिस एरिया find out करना पेपर पर करके देखते हैं फिगर बना के कि ट्वाय जो है वो इस तरह का है यानि कि यहां से यहां तक का वो है 3.5 हम कह सकते हैं यहां से यहां तक का यह कितना है 3.5 cm और इसकी टोटल हैट है यहां से यहां तक की है तोटल हैट है 15.5 cm ठीम्ट फर्टीन से यह यह तूटल हैं यहां से यहां से यहां तक का यह 3.5 हम हुआ तो यह इसका तोले सर्फेस एरिया क्या होगा यह जो है है इसका कड सियसे सकर्ट सर्फेस एरिया और यह कॉनिकल पॉर्शन ने इसका भी is the curve surface एरिया ठीक है यह फैंड डॉट हमें करना है वो फैंड डॉट हो जाएगी निकल लाएगी ठीक है तो पहले हमें आपर हैट करेंगे हाइट आफ कॉनिकल पॉर्शन इस इकल तो यह रिडियस सेप्रेट कर दीजिए फॉल में से यहां से यहां तक ही है 15.5 माइनस 3.5 इस इकल तो 12 सेंटीमीटर ठीक है 12 सेंटीमीटर इसकी हाइट होगी यहां से यहां तक की अब इसकी रिडियस 3.5 है और इसके जो है यह 12 है तो यह L निकाल लेंगे ठीक है L का फामूला होता है L is equal to root H square plus R square is equal to H हमारे पास है 12 square square plus R हमारे पास है 3.5 का square ठीक है तो यह 12 जा होजाता है 144 3.5 का 3.5 का multiply कर लेंगे तो यह 5 जा होजाता है 25 5 3 जा 15 15 15 और 2 17 है ना 3 5 जा 15 और 3 3 जा 9 1 10 5 2 1 नहीं 2 1 यहां पर point आ जाएगा ठीक है यह फिर एक काम करेंगे 3.5 को ऐसे राट कर सकते हैं 3.5 को 7 by 2 थोड़ा एजी हो जाए calculation यह छोड़ो ठीक है तो यहां पर हम क्या राट कर लेंगे 3.5 की जगए पर 7 by 2 का square ठीक है इसका जो calculation है वो थोड़ा जा फूर आ जाएगा है ना फिर फोर का से मल्टीप्लाइब कर दीजिए फोर फोर जा 16 फोर फोर जा 16 बन सा वन टीन फोर बन जा फोर बन फाइब पिलस 49 इस इकल टू हो जाएगा रूट इसको जब आट करेंगे 5 625 बाई 4 इनका 625 का होता है 25 इसको है रूट है ना फोर का होता है 2 तो यह 25 बाई 2 सेंटीमीटर आ गया एल ठीक है एल की बैल हुए आगई है अब हमें फाइंड आट करना है टोटल सर्फेस एरिया टोटल सर्फेस एरिया आप होए है इस इकल टू क्या होगा इसका कर्ब सर्फेस एरिया और इसका सी ऐसे आप हेमिस्पेरिकल पॉर्शन और पिलस सी ऐसे आप कॉनिकल पॉर्शन ठीक है दोनों को एड़ कर लेंगे हमिस्पेरिकल का जो होता है होता है टू पाई आर स्क्वाइर पिलस और यह जो है और क्या है हेमिस्पेरिकल और कॉनिकल कॉन का जो होता है ठीक हिर पॉल यह एर आल अब इसमें पाई और पाई अर कॉम ने लिजएगा यहना सिंद पाई और कॉमन लिजए घुए आपने तो यहां पर टू आ जाएगए एक और आ जाएगा पिलस पाई यार कामन आ गया, अब आ जाएगा, ठीक है, आब इसको क्या करेंगे, कल्कुलेशन थोड़ा एजी हो गया, अब हम इसको सॉल्ब कर लेंगे, पाई की बारू राट करेंगे, 22 वाई 27, R की वालू 3.5 और 2R, यानिकी 3.5 इंटू 2, चैना 2 इंटू 3.5 कर लें, पिलस L, L हमारे पास केतना आया था, 25 वाई 2 आया, 25 वाई 2 को हम आई से राट कर सकते हैं, 12.5 cm है ना, तो यह हम राट कर लेंगे, 12.5, ओके, अब इसको कर लिजेगा, यह हो गया, 22 वाई 7 इंटू 3.5 को हम 7 वाई 2 राट कर सकते हैं, ठीके, और इंटू यह 3.5 का डवल हो जाएगा, 7 पिलस 12.5, थोड़ा सा और रह जाया करने को यह कर लें आप, यहां 7 से 7 कैंसल कर देंगे, 2, 11 जा हो जाएगा, इनकी 11 इंटू 7 और 12 कितना हो जाता है, 19.5, इसका मल्टिप्ला 11, 99, 99 और 4 जाता है, 204, कैरी 10 हो गया, और 11 बंजा 11, 10, 21, 21, 214.5 स्कार सेंटिमेटर, इतना जो है, टोटल सर्फेस एडिया हो जाएगा, ट्वाई का अंसर, नेक्स्ट कुस्टन दिखते हैं, कुस्टन नमबर 4, अ क्यूबिकल ब्लॉक आपसाइट 7 सेंटिमेटर इस सर्म सॉलिड तो उसका साइड जो है, वो 7 सेंटिमीटर है, उसके जो है, उपर एक हमिस्पेर लगा हुआ है, ठीक है, तो उसका ग्रेटेज डामीटर क्या होगा, दूसरी ती उसका हमें सर्फेस एरिया, वो सॉलिट का फंडॉट करना है, ठीक है, पेपर फिगर बना के समझात इस फिर बना हुआ है, तो हमें इसका जो है डामीटर फांडॉट करना है, ठीक है, इसका जो सैड है, वो 7 है, यहाँ से यहाँ सिदिक है, तो वो भी तो यहाँ से यहां तक कई रहे गा, यह डामेटर निकाल देंगे हेमिस्पेर का तो राट कर देंगे ता गेरेट टेस्ट डामेटर ऑप हेमिस्पेर इस इकल टू तो सैड अप क्यूब ठीक है तो यह कितना हो जाएगा सैबन सेंटिमीटर यानि कि सैड के एकल होगा सैड 7 सेंटिमीटर है ठीक है एक अंसर तो यह होगा दूसरा चीज यह है कि हमें टॉट करना है दस सर्फेसेरिया अरिया इसका सर्फेसेरिया और करने के लिए एक तो पूरा यह जो circular part है इतना area तो वह अंदर छिप जाएगा ना उपर से क्योंकि जब इसके उपर हम रखेंगे hemisphere तो इतना area जो circular है यह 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 चिप जाएगा तो यह निकल देंगे सब्टेट कर देंगे ठीक है समझ रहे हैं आप न देखिए यह तो हमें इसके six space से यह अब यह हम जब इसमें फिर इसमें इसका हेमी स्फिर का कट निका लेंगे उपर उपर का अब बाकि जो यह circular पार्ट है यह तो छिपा हुआ जब यह रखा हुआ है इसके उपर तो और जब की area हम इसका add कर चुके है तो इसको हम जो circular वाला area है इधर का इसको minus कर देंगे तब इसका total surface area निकलेगा solid का ठीक है तो यहाँ पर right करेंगे और total surface area एनि टी ऐसे of cubical portion पिलस इसका curve surface area हेमी स्फिर का क्योंकि नीचे का तो बंद है वो जो circular part है वो बंद है यह न उससे में देना है दो सी है से और हमी स्पिरिकल पॉर्शन और माइनस क्या कर देंगे यह circular part पॉर्शन है वो माइनस एरिया ओफ शेक्यूलर पॉर्शन यह इस पे लिंग में स्टे हो सकती सर्कूलर सी के बाद यू आगर ठीक है यहां पर तब इससे हो जाएगी तो अब देखिए टोटल सर्फिस एरिया क्यूब आट का होता है है क्यूबड का स्वारी क्यूब है क्यों की होता है वह सिक्स हे स्कूर होता है सिक्स है है ठीक है इसमें प्लास कर्ब सर्फिस एरिया अब हमी Shap ב 2 da और अगर अदिना आ इसका होता है और एयरिया होता हूए जडिया क्या खुर्ण कि क्लिए तो यहां पर इस इंटू सेवन इंटू सेवन सेवन पिलस पाई आर स्कार यानी 22 गई सेवन और इंटू रेडियस का कितना है यहां डायमिटर जो था बो कितना था सेवन तू अर क्या हो जागा इसका हव ओ अना तो यह होगा सेवन भाई तू टू टाम से रट कर लेंगी शेवन शेवन सेवन या ना कीतना होता है 77 इधर इनका इनका मुली कर दिजिए शिगसे बन को टी टू चैवन से कर लिजिए ठीक सेवन तू 14, 7, 4, 28, 20, 10, 294 हो गया यह, 294 पिलस इधर आगे 11, 7, 77, 11, 7, 77 और बाई 2, 2 से जब डिबाइड करेंगे तो 2, 3 या 6, 2, 8 या 16.5, 38.5 है ना, 38.5 इसको एड कर दीजे, यह आगे 332.5 स्कॉर सेंटीमीटर यह आंसर होगा, नेक्स्क्रीट चलते हैं, क्वेश्चिन नमबर 5, अ हैमी स्पेरिकल डेप्रेशन इस कट आउट फिरांग बन फेस आपक क्यूविकल बूडन ब्लॉक सच दर डाइमेटर एल ऑप दा हैमी स्पेर इस इक्वल तू दा एज ऑफ दा क्यूब लिटर मेंदा सर्फेस एरिया इस तरह ऐसे बनाया गया इस तरह से बनाया गया इसमें है समझ रहे ना ये ऐसा बनाया गया है और उसमें य liken या हो जाएगा इसका ly2 और age वो है age किसे कहते है side को ठीक है वो कितना है l ये दिया हुआ है बाकि हम से ये पोछ रहा है कि जो solid है उसका surface area आप बताईए ठीक है तो हम यहाँ पर निकालेंगे surface area of solid अब देखिए ये surface area जो है कैसे निकालेंगे एक तो थोड़ा सा इस तरह से गड़ने surface area ये थोड़ा सा रौंग बन गया है आप जो है समझने की कोश्च्च करें समझने के वाल बस बाकि ये जरूर रहने की figure बहुत सुंदर हो अलाकि सुंदर figure अच्छा लगता है आप बना सकते हैं अच्छा मेरा art इतना अच्छा नहीं है तो हम आप समझने की कोश्च कर रहा हूं मैं आप देखिए इसको एक तो हमें करना क्या है कि इसका जो है सबका face सारे face है ना वो दूसरा ही जो hemispher है इसका curve area क्योंकि ये तो अंदर से खोकला हो जाएगा इदर से तो बहुत सब अंदर का वो भी तो area ही होगा तो ये अंदर का जितना भी है बहुत सब area कि इतना add करेंगे ठीक है subtract नहीं करेंगे आप सौचेंगे जो है इसमेंसे area में निकलना है अभी इतना निकल दिया गया hemispherical portion निकल दियागा इसको निकल दो तो area में ऐसा नहीं करना है volume बगर हमें हो सकता है ये इसका area जो cubical portion है इसका ठीक है total TSA of cube plus इसका जो cut surface area है वो add कर लें CSA of कि यह तो Kohiak a ठीक है कि ऑइसमें से माइनस और करें कि यह तो बाइद यह जो है हमने अठाइब हुआ है इसमें ऐह से तो खोपटा हैंसे यह थूदि नहीं और यह ऊपन कि तो नहीं करना है हमें तो विह थर निकलना था करद नधा वह आ गा ठीक है यह चीज है हमें करना है तो टीय से आप क्यू इसका होता है 6 a square त्यज्ञाइब है न इस्वर में क्या बोलेंगे 6a, तो एक यह यहां यहां पर 6l square हो जाएगा ठीक है सैट कितनी ल। पिलस C se of hemisphere hemisphere का cse न होता है 2πr sqr અब वही सेर्क्ल का एरिय जो इस है, वो क्या होता है? pi r sqr कर देंगे, ठीक है? 2 pi r sqr में से 1 pi r sqr सपक्टर करेंगे, तो kेबल pi r sqr ही रह जाएगा एदर, 6l sqr plus pi sqr pi r sqr, ठीक है अब value put कर लेंगे, 6l sqr plus r ki pi आई आए से रहने दीजी इसमें जो है और नमबर नहीं दीए है और की वैलू क्या है एल वाइंटू एल वाइटू हम टू टाइंस एड़ कर लेंगे लवाइटू इंटू एल वाइटू यह हो जाएगा आपका 6L square पिलस ये भी L square हो जाएगा है ना और ये टू-टू जा 4 4Pi L square इस तरह से ये हो गया ठीक है अब इसको 4 नहीं L square ये 4 अपॉन में यहाँ यहाँ पिलस्कार अपॉन में 4 ठीक है अब इसके अपॉन में बन करके इनको एड़ कर लीजिये हैं 4 बन जब 4 4 और इसका 4 इसका 24 और L square पिलस पाई इसका multiply करेंगे तो पाई L square ये आया ठीक है L square common ले सकते हैं ना तो L square हमने common लिया तो bracket में क्यारा जाएगा 24 पिलस पाई और अपॉन में 4 ओके इसको हम ऐसे भी राइट कर सकते हैं L square पाउन 4 और प्रिकेट में 24 पिलस पाई ये फंडली आंसर हुआ square square unit है ना एरिया है न तो square unit किसमें दिया है यह सेंटिमेटर बगारा में नहीं दिया है तो केवल square unit राइट कर देंगे square unit ये फंडली आंसर हुआ है नेक्स वेस्टन की तरफ चलते हैं question no.6 a medicine capsule is in the shape of a cylinder with two hemispheres stuck to each of its age see figure 13.10 the length of the entire capsule is 14 mm and the diameter of the capsule is 5 mm and the surface area actually यह जो है यह है यहां से यहां तक का यह two hemispheres लगे हुए ठीक है इसका यह diameter हुआ और यह इसकी length हुई total length तो इसका हमें surface area find out करना है ठीक है इसको paper figure बना के आप हो समझाता हूं फिर से यह दिखिए इस तरह का है इसकी total length है यहां से यहां तक की वो है 14 mm mm का मतला होता है millimeter और इसका जो diameter है यहां से यहां तक का वो है 5 mm ठीक है तो इसका यहां से यहां तक का distance कितना जागा और यहां से यहां से यहां तक का। अगर यहां हम इसमें से सब्टाट करने फुल लेंद में से तो हमें हैट मिल जाएगी यहां से यहां तक की जो कि सिलेंड्रिकल पॉर्शन की है बाकी जो है रेडियस हेमी स्पेर और और इनका जो है वह एकी रहेगा तो आर इस एकल टू राट करेंगे कि 5 x 2 mm क्योंकि जो डियमेटर है वो 5 है है ना अब हम निकालेंगे हाइट आप यह लेंद भी लेख सकते हैं कि सिलेंड्रिकल पॉर्शन कैसे निकलना है यह टोटल 14 है इसमें से 5 x 2 और 5 x 2 सब्टेट कर देंगे दूबार है ना कि इसका इसका सरफेस एरिया और कैपसूल है तो हम find out करेंगे, the surface area of capsule, is equal to, क्या क्या करना होगा, देखी एक तू जो है, यह जो cylindrical portion है, इसका cut surface area है, पॉर्षन, पॉर्षन, पीलस यह जो है, यह की जैसे है, तो इसको टू कर देंगे, पिलस, टू, यह एड़ कर लीजिए, इसका भी CSA of two hemispherical portion, hemispherical portion, ठीक है, तो अब इसको रैट कर लीजिए, CSA of cylindrical portion, इसका जो फार्मूला होता है, टू पाई रह होता है, और पिलस, टू hemispherical का, टू से multiply कर देंगे, हमispherical का जो होता है, CSA curve surface है, यह बोट two pi r, स्वार होता है, two pi r square, टू से multiply कर देंगे, तो four हो जाएगा, two pi r h plus four pi r square, common है, इसमें two pi r, radius है की है, इसलिए, पाई की बालू भी बही आएगी है, तो इसको में common ले लेंगे, है, two pi r को, तो two pi r common ली लीजिए, two pi r, तो इधर h आ गया, पिलस, two, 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 जा four and two, pi common आ गया, एकार common है, एकार अंदर राजाएगा, अब इसमें value put कर दीजिए, two into twenty two by seven, radius जो है, five by two है, और h है, h कितना है, जो से cylindrical portion का h आया, है, वो nine, plus two r, two into r की value, five by two, एसको जो है, solve कर लीजिएगा, यह two से two cancel हो जाएगा, यह हो गया, 22 by seven into five, और into, यह दिखिए, two से two cancel हो गया, nine और five कितना हो जाता है, फोटीन, seven two is आ फोटीन, five two is ten, तो यह आ गया, 220 mm square, millimeter square, okay, यह finally answer हुगा, तो यह एक भी question आराम से हो गया, आप नेक्स्ट क्वेशन को देखते हैं, question number seven, a tent is in the shape of a cylindrical surmounted by a conical top, if the height and diameter of the cylindrical part are 2.1 meter and 4 meter respectively, and the slant height of the top is 2.8 meter, and the area of the canvas used for making the tent, also find the cost of the canvas of the, cost of the canvas of the tent at the rate of 500 rupees, 500 per square meter, note that the base of the tent will not be covered with canvas, यहनिकि जो canvas है, वो से, जो tent का base है, वो covered नहीं किया गया है, तो question को पढ़के पहले द्यान से समझना है, एक बार समझ में ना है, दो बार पढ़ गया, ठीक है, जल तो इसको मैं आपको figure बना के समझाता हूँ, देखी question कहा रहा है कि tent ऐसा बना हुआ है, कि नीचे का जो portion है वो cylindrical form है, ना इस तरह का यह tent बना हुए है, यह cylindrical form है, और इसके ऊपर, तो इसका top है, वो कौन के जाशे बना हुआ है, देखाई होगा आपने tent बगरा सरकप्स में बनते हैं, वो इस तरह के ही बनते हैं, इस तरह का बना हुआ है, तो इसके जो cylindrical form है यह वाली, यह बना है, यह है, 12.8 cm, 2.8 cm, 2.8 cm है यह, ठीक है, इसका diameter जो यहाँ से यहाँ तक का दिया है, वो भी दिया है, वो कितना है, 4 meter, ओके, और और क्या दिया है, और जो cylindrical portion है, इसकी यह, यहाँ से यहाँ तक का, यह height दिया हुआ है, वो 2.1 है, हमें क्या निकालना, इसमें जो canvas लगा हुआ है, यह कपला लगा हुआ है, उसका area कितना है, और area निकालने के बाद उसकी cost कितनी है, यह दो चीजें हमें plan dot करनी है, ठीक है, तो इसमें इसकी भी radius वही होगी यतनी की, इसकी है, है न, diameter उसका भी उतना नहीं है, तो direct लिख लीजिए, हमको सब्सीच पता ही है, यह L भी पता है, इसको L कहते हैं, और इसको H कहते हैं, इसको diameter कहते हैं, इसका R जो होगा, वो कितना हो जाएगा, 4 by 2, यानिकी 2, 2 meter है न, दोनों का, तो यहाँ पर निकाल लीजिएगा, the area of the canvas, is equal to, यह curved surface area of cylindrical portion, CSA of portion plus इसका भी CSA, conical portion, conical portion, ठीक है, इसका जो cylindrical portion का होता है, 2 by r h, पिलस, जो conical portion होता है, इसका होता है, पाई आर एल, CSA है न, CSA की बाच चल लिए आपर, तो हम इसमें 2 by r radius एक है, 2 by r common ले लिए, ठीक है, 2 by r common लिया, इदर आ गया h, और इदर आ गया, sorry, 2 by नहीं common हैगा, केबल पाई आर common है, पाई आर common है, पाई आर common है न, तो 2, यहाँ पाई आएगा, 2 h, पिलस, इदर से 2 बचा, और यह h है, पाई आर इदर से काम लिए लिया, तो l वाया, ठीक है, यहाँ पर 22 by 7 into radius जो है, वो कितना है, 2, तो रेडियस की जगाँ पर हम 2 rat कर लेंगे, 2 h, यहाँ कि 2 into h है, वो 2.1 है, 2.1 और पिलस, l है 2.8, ठीक है, इसको simplify करेंगे, 22 by 7 into 2, और इसका double कर लिजिए, कितना हो जा गई है, 2 बन जा 2, 2, 2, 4, 4.2 पिलस, 2.8, पिर से आगे बढ़ेंगे, 22 by 7 into 2, यह हो गया, इसको इसको add करेंगे, 7, 7 से 7 गया, 22, 22 होता है, 44, तो पहला आंसर इसका आ गया, एरिया जो find out हमें करना था, हो आ गया, इतने square meter, ठीक है, 44 square meter, जो है, इसका area आ गया, हमें निकालना है, cost of canvas, इसकी कपड़ की cost क्या है, cost of canvas, एक अंसर यह आपका है, तो cost of canvas का है, जो यह है, उसकी जो दिया rate दिया है, 500 पर square meter, तो 500 से, इसका जो area है, उससे multiply कर देंगे, ठीक है, 44 square meter into 500, यह रुपीज, यहाँ पर 2,0 आ गया है, न, 5,4,20, 5,4,20, 22, 22,000 रुपए जो है, इसकी cost आएगी, ठीक है, तो यह question 10 हुआ, next question के तरह चलते है, question number 8, from a solid cylinder, whose height 2.4 cm, and diameter 1.4 cm, a conical cavity, of the same height, and same diameter, is hollowed, outfand the total surface area, of the remaining solid, to the nearest square centimeter, ठीक है, इसमें, जो है, एक solid है, जो कि cylinder की form में है, उसमें से, एक conical, cone जैसा, जो है, hollowed कर लिया गया च्छेद, है न, उसी, same height का, और same diameter का, तो हमें जो बाकी का जो बचा हो, इसका surface area, find out करना चलो, figure बना के समझाता हूँ, कि इस तरह का एक question कह रहा है, कि इस तरह का एक cylinder है, जो कि solid है, ठीक है, इस तरह का cylinder है, इसका diameter दिया है, 1.4, यहां से यहां तक का, इसका जो distance दिया है, वो 1.4 cm है, ठीक है, और इसका जो height है, यहां से यहां तक का, वो है 2.4 cm, यह है चाया, और यह diameter दिया है, अब इसमें से एक इसी diameter का यहां से ऐसे करके, एक conical burden इसमें से hollow कर लिया, cavity मतला बोदा चेद करना, ठीक है, तो यह इस तरह का यह किया गया है, तो यह इसमें से निकल दिया गया, ठीक है, देखिए, आपको थोड़ा सा वीडियो में technical problem भी फिर से समझ दीजिएगा, यह इस तरह से, यह जो है, cylinder मैंसे, यह conical छेद करके, बाहर फेंक दिया गया, ठीक है, अब हमें निकलना है, इसका surface area, टोटल surface area, तो एक तो जो ऊपर वाला portion है, यह अंदर अंदर से निकलना है, बाहर तो सब ऐसा ही दिख रहा है, ठीक है, तो इसका पूरी का curved surface area, यह निकलना है, ठीक है, दूसरा यह अंदर से खोकला हो गया, जब यह खोकला हो गया, तब क्या हमें उसका अंदर का भी निक right है, ठीक है, तो हमें तो L की जिरुवत पड़ती ही न, conical part की curved surface area निकलने के लिए, ठीक है, और दूसरा इधर से भी solid है, तो इसका CSA और इसका CSA और प्लस यह जो circular portion है, इधर से तो बन दी है, इधर से open है, इधर का नहीं निकलना, इधर तक का हमें fan out करना है, ठीक है, त ठीक है, और H is equal to कितना है, 2.4 cm, अब हमें निकलना है L, तो पहले तो हम L निकलने होगे, L is equal to क्या होता है, root R square plus H square, ठीक है, तो 2.4 square plus जो यह है, 0.7 square, यह R है, ठीक है, 2.4 का multiply करेंगे, तो 5.76 आ जाएगा यह, और पिलस यह इसका होगा, 0.49 आ जाएगा यह, ठीक है, इनको add कर लेंगे, तो यह जाएगा, root 6.25 और 6.25 जो odd करेंगे, इसका square root निकलेंगे, तो यह जाएगा 2.5 cm, तो इसका जो L आया, यह वाला, यह 2.5 cm हुआ, ठीक है, अब इसका हम आसानी से area, जो है, total surface area, वो fan dot कर सकते हैं, तो यहाँ आप रैट कर लीजिए, total surface area of remaining solid, थोड़ा सा एक चीज का ध्यान रखें, बच्चेस में computer आते हैं, कि यह remaining solid है, तो इसमें हम सब्टेट करना पड़ेगा, लेकिन सब्टेट नहीं करेंगे, क्योंकि यह अंदर से जो हमें, निकाल दिया गया है, तो उसका और यह open हो गया, उसका भी area हमें अंदर से fan dot करना पड़ेगा, यह चीज और अगया है, कि अगर इसका volume फूचा जाता, या बताए कि उसमें metal कितना रहे गया है, तो उसको minus कर देते volume को, तब metal उसका पता लागया था, metal होता या बूर्डन ह होता कुछ भी होता है, मिट्टी होती, तो उसको हम सब्टेट करते हैं, यहाँ पर हमें कैसे करना है, कि उसको भी हमें add करना है, तो हम write करेंगे, csa of cylindrical portion, और plus cylindrical का हो गया, अब cubical portion, ठीक है, csa of cube, और plus यह वाला जो area of circular part, base, circular base, जो base रहे हैं नीचेगा, इसकी तो बंद है न, इसका to find out करना है, तो यह निकाल लीजिए, इस cylindrical portion होता है, इसका area होता है, पाई आरेल, पिलस, यह और क्या है, cube, sorry, इसका 2 पाई आरेच होता है, cylinder का है न, और इसका होता है, पाई आरेल, पाई आरेल, और पिलस इसका जो होता है, circular base, इसका होता, circle का पाई आर स्क्वाइर, ठीक है, अब इसमें अगर हम बात करें, तो पाई आर सभी में common है, तो common ले लीजिए, पाई आर, थोड़ा, इस common लेने से थोड़ा calculation लीजिए हो जाता है, इस बैस लेते हैं, हनाखे ऐसा नहीं कि आप सबका, सब में बात करके भी, सबका एरिया फाइन डॉट करके, और उनको add कर सकते हैं, तब भी answer रही आएगा, तो यहाँ पर देखिए, πाई आर common ले लिए, यहाँ प into h है हमारे पास 2.4, पिलस l हमारे पास, l केतना आया था, 2.5, ठीक है, और r हमारे पास है, 0.7, यह decimal जाएगा, इहाँ तो 0 बढ़ जाएगा, ठीक है, अब इसको यहाँ आप पर कर भी सकते, 7 बंज़े 7, 7 बंज़े 7, तो यहाँ आगा 22 by 10, 22 by 10, into, यह जो है, 248, 22, 4, 4.8, पिलस 2.5, और पिलस 0.7, इनको add कर लेंगे, ठीक है, जब इनको add करते हैं, तो क्या आता है, हमारे पास, 22 by 10, into, 8, 5, 13, and 7, 20, carry 2, 2, 4, 6, 6, or 2, 8, 8.0, ठीक है, 8 से multiply करके, वाँ बंज़े रू कट करके, decimal लगा देंगे, 8 बंज़े 16, 8 बंज़े 16, 17, 176, अफ़वन 10, ओके, जब आप 0 कैंसिल करेंगे, तो यहाँ पर decimal आजागा, तो ही केतना आगया, 17.6 square centimeter, यह जो होगा, remaining portion का surface, total surface area आजाएगा, ठीक है, बड़ वो पूच रहा है, nearest centimeter, question में एक चीज और कहीए है, कि nearest centimeter बताई, तो ठीक है, nearest centimeter बनाने लिए, अगर यहाँ पर 5 होता, तब तो हम एक बड़ा लेते, तर 5 से लेकर के 9 है, तो हम यहाँ पर बड़ा लेंगे, बन बड़ा लेंगे, यानि 18 कर लेंगे, बड़ यहाँ पर 4 होता, बन से 4 होता, तो यहाँ पर 17, 70 चुड़ लेते, बागी के खतम कर लेते, तो 17.17 को खातम कर यह यह हो जाएगा 18, ठीक है 18 स्क्वार सेंटिमेटर नीरेस्ट, नीरेस्ट सेंटिमेटर है करें, नीरेस्ट सेंटिमेटर, यह फैनली आंसर हुआ, नेक्स्ट कुस्टन दिखते हैं, कुस्टन नमबर 9, अब बुदन आर्टिकल बाज मेड वाई, स्कूप Its basis of radius 3.5 सेंटिमेटर फ्राइंदा टोटल सेंटिमेटर इरिया आपद अर्टिकल, सिलेंडर सेंट निकालना है, इसका ह में यहहां से यहां तक का, highly верх वो है 10 cm, ठीक है, तो इसका हमें क्या निकलना है, टोटल सर्फिस एरी, तो कर्ब सर्फिस एरी इसका निकलना पड़ेगा, है न, सिलिंडर का CSA निकल लेंगे, सिलिंडरिकल पॉर्शन का, और एक जो हेमी स्पेर है, इसका अंदर अंदर ये खोकला है, यहां तक, तो यहां स को एड़ कर लेंगे, ठीक है, तो यह 10 cm, इसकी हैट है, और रेडियस जो है, वो 3.5 cm है, तो हमें क्या फैंड़ाट करना है, टोटल सर्फिस एरी आप, आर्टीकल, सिलिंडरिकल पॉर्शन, एट क्वास, आर्टीकल, सिलिंडरिकल पॉर्शन परटीकल, सिलिंडरिकल पॉर्शन होता है, इसका सर्फिस करप्सिय पॉर्शन, ठीक है उसका CSA होता है 2 pi r h पिलस जो हेमिस्पेर होता है उसका पाइले 2 से मल्डिप्लाई कर लें और 2 pi r square होता है ठीक है अब जो है इसको solve कर लेंगे इसको जो है 2 pi r h पिलस 2 2 जा 4 pi r square हो जागा यह ना अब इसमें हम 2 pi r common ले सकते हैं 2 pi r common ले लेंगे तो इदर आ जागा h पिलस इदर 2 और r यह common आए यह एक आर अंदर रह जाएगा h पिलस 2 r ओके आप क्या करना है बैलू पूट कर दीजे 2 इंटू pi की बैलू जो है वो 2.7 राट कर लेंगे और radius हमारे पास है 3.5 इंटू 3.5 h हमारे पास है 10 cm पिलस 2 r यहीं कि 2 इंटू radius 3.5 ठीके इसको simplify कीजेगा यहां से देखिए decimal लटाएंगे तो यहां जीरुआ जाएगा ठीके सेबन बंज़े 7 7 5 जा और 5 बंज़े 5 5 2 जा 2 से 2 गया तो यह कितना रहा गया 22 इंटू यह हो गया 3.5 का 2 से multiply करेंगे 7 होना जागा 7 का 10 से multiply करेंगे ओ स्वरी add करेंगे 7 में 10 add करेंगे तो कितना जागा 17 कि मिस्टेक हो रहा है 2 पाई आर ठीक है 17 तू जा इसका multiply कर दीजी 17 तू जा 34 17 तू जा 34 और 337 374 जो है इसका टोटल सरफेस एरिया होगा यह फाइनली अंसर हुआ तो डियर सुच्ट है देखिए क्वेश्चन नंबर बन का इस तरह का फिगर बनता है यह देखिए फिगर बन चुका है यहां पर एकसर साइज है यह है 13.2 क्वेश्चन नंबर बन तो क्वेश्चन ही कहा रहां कि एसा है सॉलिड है जो नीचे से हमी स्पेर और इसके ऊपर जो है वो कौन है इनकी इस जो रेडियास है वह बन सेंटी मीटर है यानि कि यहां से हाइट कि डिस्टैंस जो है वह 1 cm है और जो हट है या सिं और एक हेड वो भी बन सेंटी मेटर है तो हमbell nine करना है वालिवメ यह दोनों ISLiT का मिलाके वॉल्यूम इस सॉलिट है यह यह कॉन है यह इस फिर इन दोनों का मिलाके पूरे संट यह न यानि बन सेंटीमीटर और रेडियस भी बन सेंटीमीटर है ओके और फॉर हेमिस्फेर चblock monde कि उसमें रेडियस की ज़रूरत पढ़ती है मैं और वह बन सेंटीमीटर है Say बन सेंटीमीटर दोनों की रेडियस एकी समय कोन की भी ओर हमिस्एड की कि हमें फायंड कोरना है एक बालिम–ualk solid ести supposed to क्या होगा इसका वालूम का निकाल देंगे और इसका पालूम कोन का दोनों का एड कर देंगे ठीक है कि वालूम ऑफ हीमिस्पेर के फिलस वाल्यों ओफ कौन यहें कोन्यकल पार्ट ओके इसने कल दो देखिए हमी स्पेर का बॉल्यूम होता है टू भाई थिरी पाई यार क्यूब फिलस बॉल्यूम आप कॉनिकल पार्ट को इसका होता है बन बाई थिरी पाई आर स्क्वाईर एच ओके पुट कर दीजे बालू टू वाई थिरी इंटू पाई की बालू 22 वाई सेवन और इसका रेडियस है बन इंटू बन इंटू बन पिलस इसका बन बाई थिरी इंटू पाई आर स्कार पाई की बालू 22 वाई सेवन राट कर दें लेकिन पाई की बालू मत राट कीजिए क्योंक एक हम जो है पाइ की पहलू राटन ही करेंगे के वहराई रहने देए तो पाइ इंटू रेडियेस पढ़िए बन एंटू बन और हैच गए भलात यह थी निसायगी ना two by three Pi plus one by three और बन से multiply करेंगे वह यह बन भाई थी पाई ओके अब दिखिए टू भाई थी पाई और बन भाई थी पाई यह दोनों डूमिनेटर एक जैसे हैं तो टू पिलस बन कितना हो जाता है यह वह जागा थिरी वाई थिरी पाई ठरीबैए 3 x 3 2 aż 3 एक तैना तो कितना ओगयाोगोड क्याव प्यक्यूबिक सेंटीमेटर यह एंसर झांश्र होगे ठोश जविश्ण नमबर 2 की तरफ चलते हैं कुए इसक question no.2 the sale an engineering student was asked to make a model shaped like a cylinder with two coin cones attached at its two ends by using a thin aluminium sheet the diameter of the model is 3 centimeter and its length 12 centimeter if each one has height up to centimeter find the volume of air contained in the model that rasel made assume the outer and inner dimensions of the model of to be nearby the same यानि कि जो outer और inner जो है डामेंस मेजरमेंट्स वो लगबक सेम है ठीक है फीगर पर बनाके आपको बताता हूं क्या पूछ रहा है तो क्वेश्चन यह कह रहा है कि रस्ते लिक मॉडल बनाता है इस तरह का इस तरह का मॉडल है जो की सिरिंट्रिकल है दोनों साइड में कौन है इस तरह से ठीक है इस तरह का दोनों साइड में कौन है वो तो अगर हम यहां से बात करें यह सिरिंट्रिकल हो गया इतना है नहीं या of rhetoric है कि अविए जिसकी टोटल लेंदफ है यूंड हैं आप वह कल 12 cm 12 cm इसके डान वह है 30 cm थेखे और जो इसकी हैड़ दी ओ कॉन कॉन के याज़ पार्ड है वह है कॉन – की लिधी ए पुष है कोन गये तो यह निकलाएगा इसका हमें सुम्मोडल का बॉलीम निकलना बॉल्यूम को एड़ करेंगे तब जाके हमें इसका बॉल्यूम मिल पाएगा बॉल्यूम है तो अब स्लेंडरी का पार्ट है कि एच इकल दू देखो यहां से यहां तक का ट्वल है इस में से हम टू और टू यह सब्टाट कर देंगे टू मैनस टू यह कितना रहा जाएगा एट सेंटीमीटर तो टू फोर हो गया तो फोर सब्सक्राइट सेंटीमीटर आ गया अब इसकी अगर रेडियस की बात करें तो रेडियस वही सेम होगी थी सेंटीमीटर त्री वाई टू सेंटीमीटर हो जाएगा त्री सेंटीमीटर है ना रेडियस हो जाएगा त्री वाई टू सेंटीमीटर फार कॉनिकल पॉर्चन दोनों यह सेम कौन है कॉनिकल पार्ट कॉन की जो एच है वो है तू सेंटी मीटर और रेडियस वही रहेगी थिरी वाई तू सेंटी मीटर ओके इस तरह से अब हमें क्या करना है वॉल्यूम इसका वॉल्यूम ऑप मॉडल बॉल्यूम ऑप मॉडल मॉडल इस इकल टू यह होगा दोनों कोन ही जैसे हैं ना तो दोनों कोन का वॉल्यूम और प्लस यह जो है सिलिंडर का वॉल्यूम तो हम राट कर लें बॉल्यूम ऑप सिलिंडरिकल पॉर्शन सिलिंडरिकल पार्ट प्लस बॉल्यूम ऑप टू कॉनिकल पार्ट छो को निकल पाइघ तुम फार है तो स्लेंडर का बॉल्य्म होता है पाई और स्क्वार च दो स्लेंडर गों कॐका आप Ondक ना तो तो मॉल्टिपलाई त्लों और जो बॉल्यूम होता है उसका स्लेंडर का बन वाई थ्री पाई यार इसक्वार है ठीक सिंपल है बिल्कुल कोई प्रोब्लम नहीं इसमें यह तू बंजा टू भाई थी हो जाएगा और अलग-अलग है इसलिए जो है हम सिलिंडर का सिलिंडर रख देंगे कॉमन नहीं लेंगे ठीक है पाई की पहलू बाद में राट कर लिए पाई इंटू रेडियस है इसकी जो पहले हम किसका सिलिंडर का राट किया है तो इन्टू आ कि इन्टू एच है इसका सिलिंडर का एट पिलस टू बंजा टू वाई तरी स्लीब हों यहां पर टूमाल टिकलाई का था अब देखिए इसमें जो सेम छीज़े हैं वह कॉमन लीजेगा यहां से यह तक का यहां से यहां तक का है यह यह कॉमन ले लेंगे पाइंटू थोड़ा काल्कुलेसिन बाइशन दो जाएक इससे अब धिरी वाइटू थी व हो जाँ कि तूबाइट थिरी इंटू टू कि ऑगे कि बैरूर एड़ कर लेंगे टून्टीट टूबाइट सेवन इंटू तीरी जाना या ना और इंटू एट पिलस तूदू जाब फोर भाइट इसको एड़ कर लेंगे और इसको सिंप्लिफाइब करते है या अंसर आ लगा तूर्टी-एट पोर टूम्हाइब pricing तूर्ट वैट तरी जाट कर सकते हैं अब देुछ 720 सेबन सैवन फोर टूटीयेट टूटीयेट टूटीएट टूटी जा फुर ठीक है घरी टीजया सेन्टीमीटर यह जो है इसका ऐंसर गया फानली एंसर राइट कर देंगे एक नाइक्स पूस्टन देखते हैं कुश्टन नमबर थी अगुलाब जामुन कंटेंज सुगर सीरप अप्टू अब थर्टी परसेंट आप इस बॉल्यूम फैंड अप्रक्समेटली हाव मच सीरप बुड़ बी फॉट्टी फाइब ग गुलाब जामुन र vol 매 टाइए होती है मिठी मिठी आपने खाई होगी ऐची लगती होती है वह दो इस्तरे से बना हूआ कि कुछ तो जो है सिलंडरिकल में हैंना तो हम gewoon ego 55 गुलाब जामूम में कितना हो तो 30 परसंट किसका है बॉल्यूम इसके बालियूमदा इसका भालियूम करना पड़े और उसको थर्टी परसेंड निकलना पड़ेगा 45 अब लखलए करना है फूसके एक फ़्टी trag कर दो यह दर ब्रवी दोनों तरप से हैं और जो कि किकिया यह इस तरह का है हम तो फैसी जो टॉटल लैंथ है गुलाब जामुन कि टॉटल लैंथ अब भाएप संटीमीटर यहांस यहां तक कितना है इसायों गॉल्ब ह है डाम आब वह भी कि सेंटीमेटर ठीक है डायमीटर यहां से यहां तक का हाफ है रीडियस। है तो सिलेंटरिकल पार्ट है- इसके ईकलनी पड़ेगे इसके लैंज कैसे निकलना पड़ेगा कि कैसे निकले की देखिए डायमीटर बन पॉइंट है तो इसकी जो रेडियस है वो कितने जाएगी बन पॉइंट फॉर इसका हप है ना बन पॉइंट फॉर इदर यह दोनों को हम पूरे में से अप्रेट कर देंगे तो किसकी हट आजएगी सिलेंट्रिकल पार्ट की इस तर लेताप सिलेंटिकल पार्ट कर देंगे तो इस एकल दो क्या होगा तोटल 5 संती मीटर आप संती में से हम 1.41 प्रहिए 2.8 सब्टेट कर देंगी ठीक है मैंनाथ 1.4 मैनास बन पांट 4 दोनों को सब्टर करेंगे 2.4 तो यह आ जाएगा 2.2 बन पांट 4 न पांट 4 वाइब हम सब्सक्राइब सब्सक्राइब जो इसकी है यहां से नहीं यहां तक कि बचेगी नूपाइब लूपाइट फॉर तो नुट यह कर लो ढूट इसकी सिलंडर और इसकी दोनों की होगी अब दीए हमें गुलाब जामुन का वालूमा करने का वालुम आप आ गुलाब जामुन ए गुलाब जामुन का फिर पोरिव का इसी अभुल अभुवलिम आफ अतुक चलंड्री कर पार्ट अने नहां इस वोल्यूम आफ जो एंड़ लक्त हें मीरएं उनका ही हेमी sph-h се फैरिकल पोर्ट बायिक है इसको राइट कर लिए इस को राइट कर लिए और देखि थो पाई आर स्कॉयर है टीर को होता है पाहले 2 से मड्राइब कर ली जिए पिक और उसका होता है टू भाई थरी पाई यार क्यूब हेमिस्पेर का बॉलिव तो थो यार क्यूब तो यह जो है अब रख दीजिए पाई की बाद में रख लिएक कॉमन लेने के बाद वैसे तो रेडियस भी कॉमन ले सकते हैं ठीक है पाई यार स्वार कॉमन ही ले लिए इसको एक बार और ऐसी राट कर लेंगे पि यहाँ यहाँ दोनों की सेम हैं पाई स्कॉइर पिलस टू टू जा फोर बाई थरी पाई यार क्यूब तो अब हम क्या करेंगे कि पाई आरसकार कॉमन ले लेंगे कैलकुलेसिंसे इजी हो जागा पाई रिस्वायर कामन तभी लेते हैं जब एक जैसे रेडियस दोनों की ए जाएगा अब राइट कर लीजिए देखो यह 22 वाई 7 हो गया रिडियस है इसका बन पाइंट 4 इंटू बन पाइंट 4 और एच है कि इस सिलिंडर करका एच कितना है टू पॉइंट तू पिलस है फोर वाई 3 इंटू रेडियस है बन पाइंट 4 इसको सिंप्लिफाई कर लेंगे यह जो है 22 वाई 7 इंटू बन पाइंट 4 इंटू बन पाइंट फोर ठीक है यह टू पाइंट 2 पिलस फोर इसका मल्टिप्लाइ कर दीजिए फोर्टीन फोर्ट जा होते हैं 56 यहां पर 5.6 अब ऑन ठीरी लागां यह प्या करना है इसको जो है गें़े 12.2 वाई 23 है व्यक्लन कुट करेंगे यहां पर Tarina के जिरो आज आँ तो इन सब का मुल्टिपलाई करके फिर से मुल्टिपलाई करेंगे ठीक है प्रेंगанес करके है और डेसिमन लेंगे दो यह आएगा 25.05 सक्वाइएब सेंटीativo ठीक है एप्रॉक्समेटली आएगा यह एप्रॉक्समेटली आएगा क्योंकि डेसीमल के बाद और भी डिजित होंगे लेकि उनको छोड़ देना है ठीक है इसको चेक कर लें तो जो है 25.05 यह इतना आएगा ठीक है बैसे 0.666 वह इतर आता रहेगा लेकिन वह में छोड़ दे सबसरेंगे के क्वॉंटिटी और सुगर सीरप तो सुगर सीरप की है वह क्वांटिटी निकालनी है हमें ठीक है तो बहो 30% अए गुलाब जामून के बॉल्यूम का और 45 से अपूस्टिफ़वर कर देंगे ठीक है ठीक है ठीक है 30% और 45 गॉलाब जामून 35 प्रसेंट आप वाल्यूम पर 빼 Все फैफ गुलाब जामन यह जो है के कुशिन कह रहा है ठीक है के तो हम लाइट करेंगे थर्टी पर स्टैंट कमाता थर्लीप फार जामन का ऑर्लियोंं यह एक बाल्यूम का मल्टिपलाई ठीक है यह imagin tô से मल्टिप्लाई कर देंगे 25.05 इस तरह से कर लेना है कि बंजीरों यहां बंजीरों से कैंसल हो जाएगा अब यह जो है अब फाइव नैंजा फॉर्टी फाइव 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 फूजा टैन से कट करेंगे 4.5 हमारे पास आ गया 3 into 4.5 into 25.05 मल्टिप्लाई करना तो भी आना चाहिए मल्टिप्लाई जो है करेंगे तब जो है इसका 338.175 क्यूबिक सेंटीमीटर आएगा ठीक है क्वांटिटी जो सीरप की क्वांटिटी है बो अब जो है लेकिन हमें अप्रॉक्समेट करना तो बात के डेसिमल के हटा दीजिए रैट कर दीजिए 338 क्यूबिक सेंटीमीटर अप्रॉक्समेटली ओके यह फनली अंसर हो गया नेक्स्ट कुश्चन देखते हैं क्वेश्चन नमबर फोर अपेन स्टेंड मेरा बुड़ इज इन शेप आपक्योएड विद फोर फैप सेंटीमीटर एंड़ डैप्ध बन फॉर सेंटीमीटर फैंड दा बॉलिम और इन टारे स्टेंट देखिए इस टैंड ठीक है इसकी डैमेंसन्स दी हुई है यह 15 और 10 और इसकी है यह जो टैन और है इसकी 3.5 यह इसमें से यह जो कॉनिकल डैप्रेशन फोर्क इस्ट 10.4 सेंटीमीटर है तो हमें इसकी जो बुड़न लगा हुआ इसमें दो लकडी बची हुई है वहमें इसका वावलियूम लूट पार पक्षम कोन है इनका बॉल्यूम को सब्सक्राइट कर देंगे तो द्यान रखें जब भी बॉल्यूम अगर निकाला जाया तो कोई निकाल के फिंक हो जाता लेकिन वाल्यूम अगर कम कर दी जाया तो इसमें लकड़ी कम हो गई और लकड़ी या लोहा जो भी है अरन बगार लगाओ वो कम हो जाता उसको सब्टेट कर देते हैं ठीक है तो बहुत ही सिंपल है फिससे समझेजी क्या करना इस क्यों के बॉल्यूम में से हम यह फ फिप्टीन बाई टैन बाई 3.5 सेंटीमीटर ठीक है तो यह जो है लैंट हो जाएगी यह ब्रैथ और यह है एच ठीक है यह हो गया अब रिडियस आप कोनिकल डेप्रेशन कोनिकल डेप्रेशन वह है जीरो पॉइंट फाइब सेंटीमीटर ठीक है और जो इसकी हैट है कोनिकल डेप्रेशन की वह है बन पॉइंट फॉर सेंटीमीटर आपको निकलना है वॉल्यूम और बॉड इंड एंटार स्टैंड तो राइट करेंगा वॉल्यूम और बॉड इन इस्टैंड इस इगल डू क्या होगा इसका वॉल्यूम मैंसे इन चार के वॉल्यूम सब्रेट करेंगा तो वॉल्यूम और क्यूवएड मैंस अब बॉल्यूम और फोर कोनिकल डेप्रेशन कोनिकल जो गड़ें वह ना डेप्रेशन इक ही एच जो है एक बात और दिने जो इसमें जो असमें यह एच जो है ना उसमें डैफ्थ लिखी हुए यह डैफ्थ ठीक है कोनिकल डेप्रेशन डैफ 1.4 वही तो एच होगी तो बॉल्यूम आप फोर कोनिकल डेप्रेशन अब दीकिए इस इकल टू बॉल्यूम आप क्योवाइड क्या होता है एलें टू बी इंटू एच मैनस इसका कोनिकल डेप्रेशन का बॉल्यूम होगा फोर से पहले त स्क्वाइर एच ठीक है सारी चीज़ें फिट कर दें यतनी भी एल है हमारे पास 15 भी है मारे पास 10 और एच है मारे पास 3.5 सेंटीमीटर मैनस फोर बन जब 4 वाई 3 इंटू पाई की वैलू 22 वाई 7 राट कर लें इंटू जो रेडियास इसकी 0.5 इंटू 0.5 और इंटू इसकी जो एच है वो है 1.4 डेप्रेशन है ना अब इसको कल्कुलेशन कर लीजिएगा इसका इसका जब मल्टिप्लाई करेंगे यह कितना जाएगा 1575.0 मैनस इन सब का मल्टिप्लाई करेंगे तो यह देखिए यह ड सब का मल्टिप्लाई करें आप इन सब का मल्टिप्लाई करें ठीक है जैसे इन सब का मल्टिप्लाई करें तो यह आएगा 4.4 वाई 3 सबका multiply करके 3 0 करके decimal लगा दें 3 के बाद वैसे काड़ भी सकते हैं 5 जलो मैं करके दिखा देता हूं 5 बंजा 5, 5 रूजा 10 200 आ गया 5, 4 या 20, 40 आ गया 4 बंजा 4, 4 10 जा ठीक है 2 बंजा 2, 2 फैब जा 10 है ना अब इदर उपर क्या रहे गया 22 रहे गया 22 को जब 4 से डिवाइड 5 से डिवाइड करोगा 4.4 तो आएगा इसके अब जो है इसको सब्टट कर दीजेगा इसके अपने बं कर लीजेगा इसके अपने बं करके इसको सब्टट कर दीजेगा पहले इनका LC म नीचे नीचे के multiply 3 बंजा 3 ठीक है कर दो करीग है ठाई बंजा ठाई अब7ंजní बंजाओ फोर कर दो कहिने की रॉंग होड़ा दियर ये देख लिजे 15 पंजा ओई तो जीरो आगे हम परी फ्टीन फाफड्यू है जब्समंटीब टीफै को हैसरे बन्टीफिन, 32 जा 617 और 35 जब 15 15 और कैनी कुछ नहीं था फिप्टीन आए यहाँ पर कि फिप्टीन हंडेट सेवंटीफाइब माइनस 4.4 यह आएगा है न इसको सब्सक्राइट कर लीजिया तैन मैं से फॉर सब्सक्राइट करें कितना जाएगा इसक्स यहाँ पर फोर रह गया पूर में से फोर सब्सक्राइट करेंगे जीरो आ गया यहाँ पर सबन और यहाँ पर फैव आ गया यहाँ पर फैव आ गया यहाँ फिप्टीन हंडेट इसक्स बाइट करेंगे तो फैवंडेट ट्वंटी फैवंट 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 फैवंट्री क्यूबिक सेंटीमीटर इसका अंसर आ जाएगा ओके यह फानली आंसर हो गया नाइस्ट कुश्चन देखते हैं अब बेसल इंदा फॉर्म आप एन इंवर्टिट कॉन कौन की फॉर्म है बर्दन एट्स हाइट इस एट सिंटीमिटर अंडर रेडियस आप इस टॉप बिच इस ओपन इस फैप सैंटीमिटर इट इस फिल्ल बिद बॉटर अप टू दबिम बेन लीड शॉट्स इच ऑप बिच इस इस फैर आप रेडियस 0.5 सैंटीमिटर कि फिगर बनाके बताओं आपको एक जो है कुनिकल बैस बैसले कौन जैसा इसको ठीक है इस तरह का है यह और इसकी जो हाइट है वो है 8 सिंटीमिटर और इसका जो रेडियस है यहां से यहां तक का वह पर सेंटीमिटर है था तुर ताविके अब से इस घ्राइस तरह अगा रिट बख़इट फैर रीडियस का कि यह लीड शौर्ट इसमें जोने लीड 40 इसका रीडियस है कितना रीडियस है इसका 0.5 सेन्टीमीटर bells कि इसमें यह डाल आए यह दो और झालता हुआ थो बाइड दाले जाएंगे तो जतना पानी अफ़ось पार बाहर निकल गप इसका बॉल्यूम है उसका फोर से डिवाइड करके जो है जतना बाल्यूम मुगा उतना حी बाल्यूम उन डाले गए लीट सौट का होगा ठीक है तो नमबर आप लीट सौट निकलने के लिए हम क्या करना है एक लीट सौट के बॉल्यूम से इसका जो बाटर जितना निकल गया बन फॉर्थ पार्ट उतने वाल्यूम को अगर हम डिवाइड कर दें इसे तो नमबर आप लीट अ कोनिकल बैसर आज़ा लिए कि यह माल लीजिए इसकी यूवाल्यूड से लगा ले रहे हैं और एच है एड़ सेंटीमिटर ठीक है और यह जो इस फेरह इस फेरिकाल लीट सौट इसकी स्मॉलार से लबा लिए यह 0.5 cm है ठीड़ हो पहले हम इसका बॉल्यूम निकार लें सब्ली निकारएं इसके बॉल्यूम का सब्सक्राइब करना है इसलाग डारेट हम राट कर ले रहे हैं नमबर ऑफ लीट राट नमबर ऑफ लीट शॉट्ट इनी कितने जो हैं लीट कौन कोनिकल बैसर कह सकते हैं अपन बॉली मॉप बन लीड़ सॉर्ट बन लीड़ सॉर्ट इस तरह से नमबर आप लीड़ सॉर्ट निकल लाएंगे ठीक है इस इकल टू लाइट कर लेंगे बन बाई फॉर बॉली मॉप कौनिकल बैसर क्या होता है एंटू बन बाई थिरी पाई यार स्कॉार एच यह होता है अपन में बॉली मॉप बन लीड़ सॉर्ट इसकी आर जो हमने कैपिल ले ली तो यहां पर कैपिल र बना देंगे और अपन में बॉली मॉप बन लीड़ साथ पाई आर क्यू यह होता है फॉर बाई थिरी पाई यार क्यू इस तरह से होता है इस इकल टू पाई से तो पाई कैंसल हो जाएगा है ना अब देखिए यह नीचे आ जाएगा ऐसे करके बन बाई फॉर इंटू बन बाई थिरी इंटू रेडियस कितना है अब इस अब यह जो है रेडियस इसका फाई सेंटीमेटर फाई इंटू फैब और एच है उसका एट सेंटीमेटर ठीक है अपन फोर बाई थिरी यहां से उटकर ऊपर पहुचा दीजिए इंटू रेडियस इसका 0.5 इंटू 0.5 इंटू 0.5 इसको अब सॉल्ब कर दीजिए बस सिंप्लीफाई कर दीजिए हो जाएगा कम आपका 3 से 3 कैंसल हो गया ठीक है यह आप डैसीमल अगर कैंसल करेंगे तो इस थिरी डैसीमल है ना थिरी जीरो बढ़ जाएंगे यहां बढ़ा रो चलो तो यह थिरी बंजा थिरी यह आ जाएगा बंत हो जाएंट अब अब देखिए 5 5 कैंसल हुआ फिर 5 से 5 कैंसल हुआ है ना फिर 5 तू जा टैन टू अंडड़ आ गया ओके फिर फोर बंजा फोर फोर टू जा एट फिर टू बंजा टू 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 जा फोर फिर टू बन हंड्रेट तोड़ा घिच्पिच हो गया है आप कल्कुलेशन कर लेना सभी से हो जाएगा तो कितना आया हंड़ेट लिट सॉट्स ठीक है यह अगर इसमें डाले सेंटीमेटर बिच इस सर्मांड़ेट बई अनादर स्रेंडर ऑफाइट सिस्टी सेंटीमेटर एंडियस एट सेंटीमेटर फैंदा मास आप पोल गिविन धैट बन क्यूबिक सेंटीमेटर अपारन है एप्रोक्समेटली ग्राम मास यूज पाई इस एकल तो 3.14 याद रख आसमंगा पोल है और उस पॉल के उपर भी पोल है ना भीग बनाकि बदाता हूं आपको है कुई अको है इस कुछिन नंबर सिक्स यह देखिया के एक भोल है कि इस तरह का को सिलिंडरी गल पॉल होता है नश्मीं तो हमें इन chorus का जो यह है बॉल्यूम फंडॉट करना है नो कि यहां से यहां तक की जो इसकी हैड है डामीटर वो टून्टी फॉर सेंटीमीटर है इस बाले पॉल का और इसकी जो हैट है वो बन हंड्रेट वो सारी 220 सेंटीमीटर बुक में दीजिए वूप देख लेख सकते हैं तोंडर टून्टी सें सेंटीमीटर और इसका जो रेडियस है यहां से आतका वह एट सेंटीमीटर है एट सेंटीमीटर इसका रेडियस इसका डायमीटर नी कन्फूज नहीं होना ध्यान दें ठीक है तो इसमें पहले हम जो गिवन वह चीज़ें राइट कर लें फॉर लारजर पॉल लाजर पॉर का माली जो आरेट से डिनोट कर लें रेडियस जो है टॉर्ट यह हो जाएगी 24 यह इसका डैमितर तो यह डियूर हो जाएगी है ना 12 सेंटीमीटर और इसका जो एच है वह कैप्ल से बना लीजिए 220 सेंटीमीटर ठीक है फॉर इसमॉलर पूल ऑर इस्मालर पूल मॉल लिजिए जो र्रेडियस है वो समॉलर से एट कर लें रिडियस है इसकी 8 सिंटी मीट और इसकी है 60 सिंटी मीट हमको क्या करना है दोनों के बॉल्यूम को एट कर देना पूरे पूल का बॉल्यूम निकल आएगा ठीक है पिर उसमें जो 8 ग्राम है वो उससे मल्टी प्लाई कर लेना है मौस निकालने के लिए बॉलिम आफ पॉल इस इकल टू बॉलिम आफ लार्जर पॉल और पिलस बॉलिम आफ स्मॉलर पॉल ठीके बॉलिम आफ लार्जर पॉल का बॉलिम क्या होगा पाई आरस क्वार और और क्यप्टल एच पिलस प्लसओल और फॉल चवाज और एच पाई आरस कॉार एच पाई और क्यार저स हूं पाई की बलू 3.14 राइट करेंगे गिबन है उसमें आर स्कार इसका रिडियस जो है वो 12 है 12 स्कार इंटू इसका 220 ह है पिलस इसका रिडियस कितना है एट का स्कार कर लेंगे और इंटू एच इसका 60 ठीक कल्कुलेशन कर लिजे इसकी तो यह आ गया 3.14 तो इसका 124 होगा है ना इंटू 220 पिलस इस 64 होगा इंटू 60 कि यह राट करेंगे 3.14 यह 144 और 220 का मल्टिप्लाइब करेंगे थर्टी बन थॉजेंट 680 आ जाएगा फिलस 64 और 60 का मल्टिप्लाइब कर लिजिए ना जीरो इसक्स पोर जा टून्टी फोर करी टू सिक्सिज़र थर्टी सिक्स और थर्टी एट थर्टी एट एट एंड़ कर लिजिए ठीक है इनको एड़ करेंगे जीरो आ गया एट फोर ट्वेल आ गया शिक्स एट फोर्टीन फिप्टीन हो गया और थिरी बन फूर फाइव थिरी थर्टी फाइट फाइट फाइवंड़ टून्टी इतना आ गया ठीक है थिरी पॉर्टीन से इसको जब मल्टिप्लाई करेंगे तो यह आपका आएगा बन लैक एट फाइट क्यूबिक सेंटिमीटर इतना आएगा बॉल्यूम तो निकल आया लेकिन हमें मास कीलोग्राम में चेंज करना बैब इसको गिलोग्राम में चेंज करना है पहले ड्राम में यह कि तो हम सो करेंगे मास आप पोल मास आफ पॉल इस इकल टू यह जो है ना इसको एट से मुल्टिप्लाई कर देंगे क्योंकि एक क्यूबिक सेंटीमीटर में बन एट ग्राम राट किया हुआ है तो बन लाएक एलेवन थॉजिन फाय बंडा थर्टी टू पॉंट एट को हमल्टिप्लाई कर देंगे एट से ठ तो जिफ्सक्स्टीन ऑट एट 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 ट्वेट मेंट इट तो एट ना जैए यहां पर टैसी मिला जाएगा तो इतने ग्राम सा गया ग्राम इसको हम किलोग्राम में बना देंगे ठीए किलो ग्राम में देखिए 1 किलो ग्राम is equal to होता है बन थॉजन ग्राम है ना तो इसको बन थॉजन से डिवाट कर दीजिए is equal to 89 226 2.4 upon 1000 किलो ग्राम अब यह हो गया किलो ग्राम यहां पर डैसिमिल कटकर एक गी और बढ़ जाएगा और यह बन टू-3-4-4-0-4-4-0-4 इसमें लगा आझा दें बन टू-3-4-892 892.26 यहां पर भी छोड़ सकते हैं 0.26 लेकिन आगे और दी है अपने पार राइट कर सकते हैं तो यह भी राइट कर सकते हैं ठीक है किलोग्राम ठीक है यह फानिली अंसर हो गया को इस नमबर नेक्स दिखते हैं 7 number a solid consisting of a right circular cone of height 120 cm and radius 60 cm standing on a hemisphere of radius 60 cm is placed upright in a right circular cylinder full of water such that it touch the bottom find the volume of water left in the cylinder if the radius of the cylinder is 60 cm and height its height is 180 cm दिखी पेपर पर समझेगा इसको question कह रहा है एक बेसल है इस तरह का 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 है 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 हेमी स्वेयर जो है इसमें डूब होए गया ठीक है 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 ही मिस्वेर और इस तरह से जो है वो को नीकल इस तरह से पर बाटर की जो है यहां यहां रहेखाने में लाटा खाली बची हुई है ठीक है उधर बाटर रह肉 तो question में पूचा गया है कि आप यह बताईए कि यह जो है इसमें कितना water रहे गया अभी करना क्या है जो इसका बॉल्यूम सिलिंडर का बॉल्यूम में से अगर हम यह जो अंदर जो डूए गया है उतना ही तो पानी बाहर जाएगा पाकी का बच जाएगा ठीक तो बाहर चला जाएगा इतना इसके इन दोनों के बॉल्यूम को हम इस सिलिंडर के बॉल्यूम में सब्सक्र कर देंगे तो यह remaining water है उसका है और इसकी जो कॉनिक्ल हैट यह यहां से नवे होगिना यहीं सिक्स्टी सेंटीमीटर нрав और इसकी जो हाइट है है यहां-से जो कॉनिकल पॉर्षन है इसकीäँचमित की 20 cm का तो यहां पर हम नोट करने पहले फिर इसका बॉल्यूम में से पूंतकर करेंगा बागी इसिका कि बेशल कि अब बेशल कि इसमें जो हैट है वो फ़न एक्टी सेंटीमीटर है है एक बन कर लेते हैं मालों इसको यह बन कर लेते हैं इसकी रेडियस को यह कितना 60 cm ठीक है अब यह फॉर है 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 इस पेरिकल हेमिस्पेरिकल पार्ट इसकी जो रेडियस है आर्टू मन लेते हैं इसको यह कितना है सिक्स्टी सेंटीमीटर ठीक है अब वह बचा फॉर कोनिकल पॉर्शन कोनिकल पॉर्ट पॉर्शन इसमें जो एच होगी इस टू समझ लो इसको इसकी एच बंट्वंटी सेंटीमीटर रहे हैं यह भी सेंटी सेंटीमीटर रहे तो हमें यह जो है फैंट करना की बाटर केतना रहे ठीक है तो यहां पर रैट करेंगे दब वॉल्यूम बॉल्यूम औप रिमेनिंग वाटर या लैप्ट वाटर इन वेसल इस इकल टू बॉल्यूम औप सिलिंडर मैनस इसमें यह जो बेसल है ना इसका बॉल्यूम इसमें दो तीजिए वालिम हैं नो बॉल्यूम आप कुए कॉनिकल पार्ट और पिलस वॉल्यूम ओप स्पेरिकल पॉर्ट है में स्पेरिकल है सॉरी है में स्पेरिकल राट करने हम ठीक है यह जो है इसका सिलिंडर का बॉल्यूम होता है पाई आर बने स्क्वाइर एच बन मैनस पाई और इसका बॉल्यूम आप को नहीं करना बन बाई थिरी एच ब्रेकेट में बन बाई थिरी पाई आर टू स्क्वाइर है कुन की की ऐए है आर्ट थिरी है इसका है अच टू और पिलस फॉर भाई थिरी पाई आर तू स्कवाइर को थू क्यों आर टू क्यों यह वहता है वह मिस्पेरिकल का थे ना पॉर बाई थिरी नहीं टू आइट रहा थिरी होता है कि आर्थी है 60 60 का स्क्राइब और एच्टू कितना है कि बन है यह 120 है 120 पिलस टू भाई 3 पाई यह जो है हार क्यू इसकी आर रेडियस वही है 60 की पोबर 3 ऐसे करें कर लेना है ठीक है अब इसमें अब रिकेट ठोड़ा दीजिए फिर पाई कॉमन पाई और 60 सब में कॉमन ले लेना है ठीक है तो यह ऐसे बजाएगा पाई 60 स्क्राइब माइनस बन ऐट ही माइनस बन ऐट कर सकते हैं 60 अब अब इसमें पाई 60 स्क्वार कामन ले लेंगे तब यह बनेटी यहां जाएगा है ना बनेटी और माइनस बन बाई थी इन्टू ये तना कामन आ गया 120 माइनस 2 बाई 3 इन्टू ये 60 इतना पाई 60 स्क्वार ये कामन आ गया ठीक है पाई के बैलू राइट कर दीजिए अब और ये 66 36 हो जाएगा ना इन्टू बन एटी ये 3 4 जा 12 माइनस 40 माइनस 23 26 22 40 ये हो जाएगा आगे और करें इसको 22 बाई से 1 इन्टू 3600 इसका और इसका मल्टिप्लाई करके कितने से डिवाट करना है के वल इसका इसका कर लेना टूंटी टू और और तर्टी सिक्स का ठीक है बागी फोर जीरो जाएगे फिर से डिवाइड कर दीजिएगा तो ऐसे कर लिजिए जाएगा टोंटी टू आटी सिक्स का था टूंटी टू टू करना है टू सिक्स ट्वेल्व टू थ्रीजा शेक्स बन सहवन ठीक इतना इधर आएगा तो टू नैन सेवन सेवन हंडर नैन्टी टू और बाकरी टूजी रहे टूजी रहे इसको हमें बनाना है यह स्कुएर सेंटी मीटर आ गया इसके क्यूबिक मीटर बना दीजिए बन क्यूबिक बन क्यूबिक मीटर इजिगल टू होता है 1 2 6 0 एंगे इतने क्यूबिक सेंटी मीटर ठीक है इतने सेगा डिबाइट कर दो कीविक मीटर बन जायगा तो यह हो जाएगा से वन नायन टू जीरो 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 कि वाई से वन इंटू इतने से आप डिवाइट कर दो बन और सिक्स जीरो है तो तो टू-फॉर तू-फैब वन फो जीरो तो फो जीरो गया है ठीक है अब करने क्याया आपको यहां से इसको 792 बचा 792 से डिवाइट करेंगे फिर एतना अंसर घञे। इतने जो मीटने क्यूबिक मीटर बाटर का जो बॉल्म है बो रहा जाएगा ब्रक्राइब की देखिए है Q8 A Sparical Glass Bessel has a cylindrical neck 8CM long 2CM diameter The diameter of the spherical part is 8.5cm by measuring the amount of water it holds a child finds its volume to be 345 cm¥ Check whether she is correct तो एक बच्ची है वो उसका जब बाल्यूम फाइंड करती है तो 345 आया तो हमें यह बताना कि यह सही है या नहीं है यह गलत है तो हम अपना यह भी बाटर के होता है वसका बाल्यूम निकाली कितना और यह नहीं है तो जोड़ा यह कि अ c इसका डायम्टर यह बना है एट पॉंट इतना हैं एट पॉयंट 5 सेंटीमीटर यह यहां से यहां तक का जो है वह तो सेंटीमीटर नहीं तो हएट ऑफ सिलेंड्रिकल पार्ट कि इकल टू ऐट इच्टि मिट में करना अपना वालिम न्कालना आया जितना उम्हें तो बच्ची आपने जगाए पर नहीं तो रॉंग गई देखना है और रेडियस इसकी है तो तो टू बाइटू याने की बन बन सेंटीमीटर ठीक है इसको आर बन कर लीजे इसकी आर टू कर लेंगे और रेडियस आफ इस्पेरिकल पर्षन या पर्ट इसको डामेटर एक पांट फैब है इसको आ पॉनमेंट कर ले ran ġिय के तो पोई येट नों par reflect 2 2 चांत 154.25 सेंटीमीटर इसका इतना है ठीक है है कि हमें क्यान करना है Mai Mai Night crime apostles पूल इसका इकल डूब क्या होगा बॉल्यूम आप स्पेरिकल पार्ट पिलस बॉल्यूम आप सिलेंडरिकल पार्ट रोनों को एड कर यह बॉल्यूम आप स्पेरिकल पार्ट क्या होगा पाई 4 बाई 3 पाई आर क्यूब इसकी आर टू है ना पिलस पाई आर स्क्वार अर बन कर लो और एच ठीक है, पाई की बैलू जो है, वो 3.14 यूज करना है, तो पाई की बैलू बाद में रैट कर लेंगे, कॉमन ली लिजे पाई, तो 4 by 3, और 2 q, पिलास, पाई कॉमन ले लिया, और 1 स्कॉार इंटू, एच, ओके, अब इसमें बैलू पुट कर लीजेगा, पाई की बैलू कितना लेना, 3.14, 4 by 3, आ रहे हैं इसमें, 4.25, ये 3 टाइम रैट करना, 4.25 एंटू, 4.25, ओके, ये बहुत लाउंग कल्कुलेशन जाए, इसको 8.2 ही कर लेना, ऐसे खरके, 8.5 by 2 कर लेंगे, ठीक है, सबीर होड़ा, पिलस इसका जो रेडियस है, वो है बन, 1 इंटू बन और एस है इसकी 8, तो ये 3.14, 4 by 3, इंटू, इसको हम रैट कर लेंगे, वो ही 8.5 by 2 रैट कर लो, इंटू 8.5 by 2, इंटू 8.5 by 2, पिलस, 8 बन जा, 8, तो ये 2, 2 जा, 4, 2 से 2 कैंसेल हो गया, हैना, ये 1, 2, और 3 पांट है, हैना, 3 पांट जो बढ़ाएंगे, तो ये हो जाएगा, 3 जी हो बढ़ जाएगे, जब आप इन सब का मल्टिप्लाई करेंगे, और ये 3 तू जा 6 से डिवाट करेंगे, ठीक है, तो ये जो है आजाएगा, इन सब का मल्टिप्लाई कर लेना, ठीक है, और इनका मल्टिप्लाई करके, आप राइट कर लेना, ये में हम पता देना, डारेक्ट की कितना हैगा, 102.354166, इतना हैगा, इन सब का मल्टिप्लाई, ठीक है, पिलस ये 8, अब ये 3.14 मल्टिप्लाई, इसको जब बन अड़ टू में 8 अड़ कर लेना, 110 हो जाएगा, 110.354166, इतना हो जाएगा, ठीक है, अब इसमें 3.14 से इसका मल्टिप्लाई कर लेंगे, तो ये आजाएगा, 346.51, ठीक है, और बाकी उदर जो है, 6666 आता रहेगा, ऐसे डॉट डॉट, फिलाल वो आपको अप्रॉक्समेटी निकालना, इसमेटली मिन दर राइट कर देंगे, ठीक है, ठीक है, अब उनके हिसाब से जो बुक है, उनका अंसर आया था, इसका अंसर आया था, तो वो तो रॉं है, तो इसमेट कर देंगे, सब्सक्राइब करने वाले बॉल्यूम को बॉल्यूम से मतलब एक सेप को दूसरे सेप में कनबर्ट करने वाले कोश्चन इसमें हम देखेंगे ठीक है तो चलिए क्वेश्चन बन की तरफ चलते हैं एक सेप बनाया गया है तो जो सिलेंडर बनाया गया है उसकी हमें हैट फैंडा करनी है यानि की जो बॉल्यूम होगा स्फेर का वो उस सिलेंडर के बॉल्यूम के एक्वल ही होगा क्योंकि वही जो इस फैर है उसको पिगला कर ही सिलेंडर बनाया गया है ठीक है तो चलिए इसको कॉपी पर सॉल्व करते हैं लूक लुकि को इसकी जो रेडियस है ऑभर है यह जो स्फेर करी इस्तु मेटर रहां है तो पिगला कर एक सिलेंडर बनाया गया उसका एक सिरेंडर्र करसी दिए गया है इस घ्राइगा उसका जो रेडिया से व भी गिवन है वो दिया है लिद्मीटर सथे स्टिर मिटेश इसका रेडिया याने कि हाँ से दिया से कि इसके सेंटेमीटर is सब्सक्राइब करना है यह पूछा गया इनका वॉल्यूम एक ही रहेगा है वॉल्यूम हमें निकलना है वोसी से क्वेश्टन सॉल्व होंगे ठीक है यहां पर हम इसकी रैट कर लें फॉर स्वेयर ऑजाओ एक है और स्वेयर है रेडियस is equal to 4.2 सेंटीमीडर और इसका वॉल्यूम होता है इस 사용 का वॉल्यूम का होता है 4y3 पाइए रस और क्यूब यहां पर आनी 4.2 का क्यूब लगा देंगे ठीक है इतनी क्यूबिक सेंटीमीटर जो है इसका वॉल्यूम हो गया अब इसी तरह से फॉर जो है सिलेंडर करेंगे फॉर सिलेंडर इसका जो रेटियस है वो है अट इसक्स सेंटीमीटर ठीक है और इसका जो है वो हमें फैंड डॉट करने हो निए लैट कर लेंगे लैट हाइट आप इस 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 इकल टू एच सेंटीमीटर एच कर लेंगे इसको ओके तो अकॉर्डिंग तो दो क्वेस्टिन रेट करेंगे अकॉर्डिंग तो दे क्वेस्ट्व जो सिलेंडर बना है इससे पहले थोड़ा सा इसका वाल्यूं हम राइट कर लें ताकि बाद में फिर से ना राइट करना पड़े बॉल्यूम ऑप सिलेंडर होता है पाई र स्कॉर एच ठीक है पाई कि यह पाई राइट कर लेंगे आर इसक्वार प्रन प्रन और बाहते है थो सिलेंडर का वाल्यूम होगा पो जो मेल्टड किया गया से रहे इसके मैप पीय Michigan आव ए Intry तो इसका वाल्यूम अफ़ मेल्टेड है प्रनार किया किया किलो एक रैट करने है ठीक है तो प्रनी माफ सिलेंडर यह है यह रैट कर लिजिए च्वा 10.2 इंट है और यह जो वाल्यूम आया था यहाँ पे इसको क्यूबिक सेंट्रीमीटर में रेट कर देना है क्योंकि हमेसा देखिए हम पाई से पाई कैंसल कर सकते हैं अब बाकी एक है इस इकल कि अब कर लेगा है इस इकल अब यहां प्रेंट कर लेंगा इंटू 4.2 इंटू 4.2 इंटू 4.2 इंटू 4.2 इधर जो 6 स्क्वार बचा हुआ है इसको डिवैड में ले आईएगा जो कि यह मल्टिप्लाइगा है तो 6 स्क्वार को हम 6 इंटू 6 रैट कर सकते हैं ओके इस तरह से यह जो है इसको आप कल्कुलेशन कर दीजिए 6 7 जा 42.7 यह भी 6 7 जा 42.7 आगया 0.7 भी कह सकते हैं इसको इसको यह भी कैंसिल हो गया अब जो हमारे पास रिमेनिंग बचा है वह 4 इंटू 1.4 इंटू 0.7 इंटू 0.7 और डिवाइड वाई कुछ नहीं है इन जब सब का मल्टिप्लाइग करेंगे तो यह 2.744 सिंटीमीटर आ जाएगा आपका अंसर और लास्ट में फैनली अंसर ह हुआ है हाई टॉप सिलेंडर हुआ है इस इकल टू 2.74 भी रैट कर सकते हैं ठीक है टूपांट 744 को 2.74 भी रैट कर सकते हैं सेंटीमीटर क्योंकि आपके एंसर दिया यह भी आंसर ठीक है यहां छोड़े देंगे तो भी कोई प्रोब्लम नहीं है कि यह फैनली आंसर सेंटीमीटर एंड टैन सेंटीमीटर रिस्पेक्टेवली आर मैल्टे टू फॉर्मा सिंगल सॉलिड स्वेयर फैंड रेडियस ऑफ दर रिजल्टिंग इस प्यार मैं टेलिक इमेटल का बना हुआ होता है मैं टेलिक उपर वाले उसमें भी आया था जो मैंतल का बना होता लिए तो इनको पेगला एक और बडा स्वेयर बनाये गया है ठीक है तो हम उस इस वेयर की रेडिया स्वेयर करने हैं इनको प्रत्रम यानि स्वेयर ऑना इसको प्ला करके समझते है कि यह जो है और बहुत सारा बड़ा स्पैर बना है उसका हमें के से रेडियस करना है इसका इक सप्वेशन है जो है और सेन सेंटी मीटर है उसका तैन सेनटी मीटर है इसको पिगला के इसको रेडियस क्या होगा यह हमें निकालना है ठीक है तो तीनों जो जो स्फेर हैं इनका वाल्यूम इस बड़े वाले स्फेर के इपकल होगा तो यहां पर रैट करेंगे रेडियस ओफ फर्स्ट इस्फेर इनके हमने फर्स्ट इस्फेर नेम राट कर लिए इसकी रेडियस जो है वह कितना 6 cm तो इसका वॉल्यूम भी फैन्टाट कर लिजे जल्दी सही ठीक है फॉल्यूम ऑफ फस्ट इसके और इसका वॉल्यूम होता है पाई फोर भाई थ्री पाई इंटू र क्यूब है ना आर यहां पर है सिक्स तो सक्का क्यूब कर दिए इतने क्यूब किट सिंटीमिटर जो है इसका फास्ट सेट कर फास्ट हाई है और यह तरड स्टमेटर रहे है इसका जो है एक सिंटीमिटर है इस बन यार टू और यह आर थिरी तो इस फर्स्ट का सिक्स आ गया सेकेंड का जो है एट लगा देंगे ठीक है पाई वर फोर भाई थिरी पाई इंटू यहां पर एट पोवर थिरी लगा देंगे यह इतने क्यूबिक सेंटीमीटर इसका बॉलिम हो गया अच्छिली यह अभी इ करना है यह कुछ बाद में पाई फोर भाई थिरी पाई कॉमन ले लेंगे तो थोड़ा एजी रहेगा काल्कुलेशन इसलिए हम केबल राइट करना है इस तरह से और बॉलिम आप थार्ड इस्पियर इस इकल टू फोर भाई थिरी पाई थर्ड इस्पियर की जो रेडियस है वो टैन तो टैन क्यूब हो जाएगा और इतनी क्यूबिक सेंटीमीटर जो है इसका बॉलिम हो गया ठीक है अब जो है बचा यह वाला फोर्थ वन रिजल्टिंग इस्पियर ठीक है तो बॉलिम लेंगे लेट रेडियस आप रिजल्टिंग इस ते इसकी क्यापिल आप लगा लेटने ठीक है इतनी सेंटीमीटर है तो इसका जो बॉलिम होगा बॉलिम होगा फोर भाई थिरी पाई और क्यूब इतना बॉलिम हो जाएगा ठीक है तो अभी हमने पताया था फिर से सुन लीजिए इन तीनों जो इसफेर हैं इनका बॉलिम और इनका यह बड़े बाले का बॉलिम एकल होगा है ना क्यूंकि इन तीनों को फिगला कर ही इसको बनाया गया है तो यहां पर रैट कर लिंग अकॉर्डिंग टुक्वेस्टिंग इस तेर इस इकल टू बॉलिम अब फिर्स्ट प्लस सेकेंड प्लस थर्ड इस फिर रैट कर देंगे ठीक है इन तीनों का सम यहां यहां पर रैट कर सकते हैं और सम आप थरी बॉलिम आप थरी स्पेर्स इस प्ला सेकेंड प्लस थर्ड इस फिर को की वॉलिम आप जो रियुल्टिंग इस पर है इसका बॉलिम हमाए पास आया यह 4 by 3 इसमें भी राइट कर दें इसमें इसका भी cubic centimeter राइट कर दें 4 by 3 pi और capital R power 3 is equal to volume of first second third first का यह है 4 by 3 pi 6 power 3 एना into 6 power 3 फिर पिलस इसका है 4 by 3 second का pi इसमें into 8 power 3 फिर पिलस इसका 4 by 3 थरड़ वालेगा pi into 10 power 3 अब क्या करना है यहाँ पर देखिए 4 by 3 pi कामन है इसलिए यहाँ पर राइट करेंगे 4 by 3 pi into R cube is equal to 4 by 3 pi कामन ले लेंगे तो हमारे पास बचेगा 6 cube यह कामन आ गया 4 by 3 4 by 3 y कामन आ गया तो यह बचे 6 power 3 3 प्लस 8 पोवर 3 इधर से प्लस 10 पोवर 3 अब देखिए 4 by 3 पाई 4 by 3 पाई दोरों तरब से मैं यह कैंसल हो गया ठीक है हमारे पास इधर आया r3 सिक्सक्री पेश एड़ क्योब हों इसक्सक्री प्लस 8 क्यूब प्लस 10 क्यू इनको सॉली आ kaz़ंगा विभले दो 6 216 मतलब 63 एंड़ फैंड कर है पूह हैंको एंड कौน कि इंको आड करेंगे तो यह आगा 1728 ठीक है तो यह जो है अगर हम इसकी बात करें इसके फैक्टर करके आप इसको क्यूब रूट निकालेंगे ठीक है क्यूब रूट ऐसे करके राइट कर सकते हैं 12 मुल्टिप्लाइब 12 मतलब 12 की 3 टाइम करेंगे तो 1728 आएगा तो हम राइट कर सकते हैं इसको आर्क्यू इसकल टू टू पॉबर 3 ऑके टो पॉबर 3 यह पॉबर से पॉबर कैंसल हो जागा तो रेडियस कितना आ गया 12 सेंटीमीटर कि लास्ट में जो है हाईलाट करके आंसर राइट कर देंगे फैनली अंसर हेंस कि रेडियस ओप कि रिजल्टिंग इस फियर कि इस इकल टू 12 सेंटीमीटर तो जो बड़ा सा गोला बना है बड़ा सा इस फियर उसकी जो है रेडियस वो 12 सेंटीमीटर है ठीक है यह कुश्चन आराम से हो गया आप नैस कुश्चन की तरफ चलते हैं कि क्वेश्चन नमबर 3 कि अट्वंटी मीटर डीप बैल बिद डामीटर साबन मीटर इस डग और अर्थ फ्रॉम डेगिंग इस एवनली स्प्रेड आट तू फॉर्म अप्लेट फॉर्टीमीटर वाई 14 मीटर फॉंट दा है टॉट अप दा प्लेट फॉर् करने गया है जिसकी लेंद और ब्रेथ दी है टूंटी टू मीटर फॉटीन मीटर और इसकी हैट हमें करनी है ठीक ही क्वेश्चन कर आब इसको हम जो है कॉपी पर समझते हैं तो क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि एक इस तरह का यह गड़्टा खोदा गया है जिसे स्लेंडरी की हैट होती है तो रघरद ability को मतलब गहराई तो वह है 2 कि erreichen Deborah है सिर्फंट çıkar माधिया है 7 मीटर कि जहां से यहां तक का साझरी इससे क्या बना है एक इस तरह का कि ऐसे तला गांब अरह करंद आड़ कि अ आ इस तरह यह नहीं विर्णाहना कि आसे उस्का बाख कंप आगा इस तरह का बना है तो इसका लेंद्ध भी दीया है लेंद्ध यह हुआ ठीक और यह इसका ब्रैक हएं होगा यह इसका ब्रैक 체त does या इसका 14 मीटर है यह question में दिया हुआ ठीक है question आप लूपक में देख सकते हमें निकलना है यह इसका ही 9 यह distance यह distance कतनी है यह यह निकलना है फिक है तो सिंपल सी बात देखिये जितना की इसका होगा उतना ही बालियों इसमें जो कोडीगी मिट्टी है उसका होगा तो यहां पर इनोड कर लिए पहले जो दिवु जींटीजें है इसमें फौर वैल जिंट्र कर लिए प्ल्स रेंडी कर वैल ठीक है इसका जो रेडियस होजाएगा वो 7 राइटी हो जाएगा क्योंकि डायमिटर से बने है अग और इसका जो हैट होगा वो टुन्ती मीटर हो जाएगा प्लेटफॉर्म बनाए है न प्लेट्फॉर्म होता है को बेडिकल इसमें हैट हम नहीं मालूम इसको लैट कर लिजिए लैट है टब प्लेट्फॉर्म इसको है ऐस हम गनुकल्ट टू एच मीटर मालू यह यह मेटर ठीक है और इसका लैंथ दिया है 22 मीटर और इसका ब्रैथ भी दिया है वो दिया है और 14 मीटर यह चीज़ें दी हुई है ठीक है अब इसका इसका भी बालूम राइट कर लिए वॉल्यूम इसका बालूम होता है पाई आर स्क्वार एच है ना तो आर है यहाँ पर टू इतना स्क्वार इंटू एच यहने की 20 मीटर इसका बालूम होता है इसका बालूम होता है एल इंटू बी इंटू एच यहने की 22 इंटू ब्रैथ है 14 और इंटू एच एच आपने लेट कर लिया इतने cubic meter और इसका इतने cubic meter ओके तो according to the question volume of this is equal to volume of this राइट कर लेंगे या volume of this is equal to volume of this दोनों का volume जो है वो एक ही रहेगा ठीक है तो हम राइट कर लेंगे according to question according to question volume of platform is equal to volume of well okay platform का volume राइट कर लेंगे 22 into 14 into h is equal to volume of well यह है पाई पाई करेंगे 22 by 7 राइट कर सकते हैं इंटू 7 by 2 into 7 by 2 दो बार राइट कर लेंगे यहां पर चाहिए तो आप नहीं पर क्रॉस कट कर दीजिएगा टू बंजा टू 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 फाइब जा टैन 7 से 7 राइट करेंगे यह रोक लेंगे क्योंकि एस तो फैंडू राइट कर लिजिए इदर और क्या बचा सेवन आ गया और यह फाइव आ गया इतनी चीजें बचेंगे ठीक है तो और वाई अपान में राइट करेंगे यह क्यो सब्सक्राइब टू को हम कैसे राइट कर सकते हैं 2.5 मीटर ठीक है तो इसकी जो हैट आगी वह 2.5 मीटर आगी तो यह फाइनली आंसर राइट कर देंगे हाइलाइट करके हैंस हाइट आप प्लेट फॉर्म इस इकल टू 2.5 मीटर यह अंसर फाइनली हो गया बस यह अराम सब्सक्राइब हो गया नेक्स्ट के तरफ चलते हैं question no.4 है a bell of diameter 3 meter is dug 14 meter deep the earth taken out of it has been spread evenly all around it in the shape of a circular ring of width 4 meter to form an embankment embankment है ना find the height of the embankment actually एक bell है जो खोद दिया गया है जिसकी जो diameter 3 meter है और deep depth है उसकी 14 meter है ना और उसमें उसको जो मिट्टी है उसकी जो निखली मिट्टी वो उसकी कुएं के चार तरफ फैलाइगी है और उसका एक embankment बनाए गया चबूतरा बनाए गया है ठीक है तो वो चबूतरा जो बन रहा है उसकी चोड़ाई 14 4 meter है उसके हमें हैट फैंडाट करनी चल तर और फैसके ऐद कोड़ाई यह कोड़ाई गया है इसका क्योंतुम्हर Caribbean को एंथ करनी है तो मिटर अब इसके चारों तरफ यह जो है ना इना इसके चारों तरफ इस तरह से चबूतरा बनाए तर यह जो चबूत्रा बन रहा है अघर रहा है और जमीन में भी सबकें फिरलीकिनात्र ऐसे छोड़ाइ चबूत्रा बनाए गया है इसकी यहां से यहां तक का है में फोर मीटर है यह यह फूर मीटर है ओके इसके चोड़ाई है जब उत्रेगी वह फूर मीटर है फिर से समझ लीजिए को जैसे मालो हम सामने का अगर पार्ट दिखाएं इस तरह से यह कुणा का छेद है फिर उपर वाला पार्ट है बैल का अंदर पानी है इसमें और इसके चार उत पर टाल दी गई है तो इसमें जो हमें ऐसे करके यह मिस इए रहा है अब इसमें यहाँ इसकी रेडियस जो है हाफ हो जाएगी इसका टारी मिटर इसकी रेडियस इसका नविटर हो जाईगी लिए अब 4-2 तो ये एक उस तरह का सियुंद्र बनेगा जो होलो होता है यानि खोकला वाला होता है ना तो इसका हम फिर को तो यह तो धो हुआ है कि यह दो यानिकी 255 मीटर होगा क्योंकि इसका डाइमेटर केतना दिया है 30 अथा थिक है और इसका जो डैप्थ है कि डैप्थ को हम एच कह सकते हैं वो कितना है 14 मीटर ही दिया है तो इसका जो बॉल्यूम होगा वो क्या हो जाएगा वाल्यूम इस रिकल टू हूगा इस लिंडरी कल है अभी तो यह इसके बॉल्यूम निकालना है इसमें खोग हालो नहीं है तो इ स्टूबिक मीटर ऑक की एी चीज रही आप उसके लिए करो और ऐंटमेंटि ये रहिए更 और यह इंबैंक मेंट तो यह नहीं चबूत रहें के लिए हमें क्या क्या बने इसका जो इतने डबल आर होंगी ठीक है एक आर बन होगा आर बन इसका हो जाएगा यह बन पॉइंट फोर में फोर एड कर दो स्वर्ण फैल यहां तक कहुआ बन फैल प्लस फोर और एड कर दी है उसमें तो यह कितना हो जाएगा 5.5 मीटर एक आर्टू क्योंकि अंदर वाले पार्ट पॉर्शन की यह 1.5 यह ठी 1.5 सेंटीमीटर सुरी मीटर में चल रहा है मीटर और इसका जो डैप्थ हाइट है वो हमें निकाल नहीं है ठीक है तो लैट हाइट अब इसका वाल्यूम जो होगा वो क्या हो जाएगा वाल्यूम इसका हो जाएगा यह हॉल्ल स्रेंडर है तो पाई और बन स्क्वार मानस और टू स्क्वार इंटू इसको ब्रेकेट में रैट कर देंगे ठीक है इंटू एच यह होता इतने क्यूबिक मीटर इसका बॉल्यूम होगा ठीक है अब इसका बॉल्यूम किसके युकल होगा इसके युकल यहाँ पर बैलू रैट कर दीजिए फाई आरबन की बैलू है 5.5 इसका स्क्वार मैनस है ऐसे कैसे आता है यह भी समझ दीजिए देखिए कोई भी हालो है इस तरह से डबल होगा यह है फिर इसके ऊपर से एक दूसर लगा हुआ है ऐसे कि हॉल्यू सिलेंडर ठीक है इस तरह का हॉलो सिलेंडर है तो अंधर वालियूर है उसको चहती आप और बाहर्वाल्षए को compact यह ऐब संदर्वायों में अदर बालूम में वालूम सनकते तो बाकी बचा हुए मैटल है उसका बालियूम निकलता ऑए पाई आरबएं आत about निकलता है तो इसका पाई- मैनेग mis safely और टू स्क्वाइर एच oh岌 2-4 ओकी वाइच को हम कॉमन ले लिए by और एच को ले लिए दें दें हाँ पे बचते कार और बने स्क्वाइर माइनस आड़ डू स्क्वार को ठीक है तो उसी तरह से हमने राइट का कर लिए है हो और एक है यहां राइट कर लिए है ठीक है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं वह यहां पर भी हो सकता है इधर भी करने उसे देड़िए यहां पर एच राइट कर लिए ठीक है आप राइट कर लेंगे कि अधर नहीं अधर चाहिए थे आप आप अधर फियर वार्विव प्रॉल्म आप यहां पर वालूम आप प्रॉय आप यह यह सकता है इन्टू फाइट फाइव पैंट फैट पांट फैड square minus 1.5 square into h is equal to volume of bell जो है वो ही राट कर लिए pi into 1.5 square into 14 ओके इसमें cubic meter राट करने को पूल गयते हैं वो राट करने हैं cubic meter दीखे हमें तो ये फेंड़ाट करना है pi से pi cancel कर दीजिए इसको एक बार plus में एक बार minus में राट कर ले सकते हैं इसके फार्मॉला से a square minus pi square is equal to a plus b और a minus b इस फार्मॉला से हम इसको राट कर देंगे एक बार plus में एक बार minus में 5.5 plus 1.5 और एक बार minus में राट कर लिजिए 5.5 minus 1.5 into h is equal to 2 times राट कर लिए 1.5 into 1.5 into 14 ठीक है हमें किसकी value find out करनी है एक यह रोक के बाकि यह चीज़े मल्टिप्लाइगी इदर पहुंचा दीजिए यह थोड़ा और solve कर लिजिए बन टैम यहाँ पर देखिए 5.5 और 1.5 यानि कि साड़े 5 और डेल होता है 7 5.5 में से 1.5 separate करेंगे 4 आ जाएगा into h is equal to 1.5 into 1.5 into 14 h की value find out करनी है is equal to write करेंगे 1.5 into 1.5 into 14 और upon में write कर लेंगे 7 into 4 ठीक है क्योंची multiply कर ट्रांस्वर कर दिया सब्सक्राइब करेंगे इसका 1.5 को 1.5 को multiply करके जब डिवाइट करेंगे तो 1.125 मेटर आएगा ठीक है और फानिली आंसर हाइलाट करके write कर देंगे हैंस हाइट आफ एम्बेंक्मेंट इस इकल टू 1.125 मेटर यह क्वेश्चन भी अराम से हो गए ना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नमबर फाइब अ कंटेनर सेप्ट लाइक राइट सेर्कुलर सेरेंडर हैविंग डियामेटर 12 सेंटीमेटर एंड हैट 15 सेंटीमेटर इस फुल अब हाइट 12 सेंटीमेटर डियामेटर 6 सेंटीमेटर हैं वह इसकी टोल सेंटीमेटर और 6 सेंटीमेटर इसका ट्यामेटर है उसके ऊपर हैं हमें चाहिए निकालना है कि कितने नंबर आप कोंज हैं वह मतलब कितने कोंज से फुल भर जाएंगे है तो नंबर आप निकालने के लिए आप जो कंटेनर है उसकी सारी बॉल्यों को अगर एक कॉन के एक जो आइसक्रीम भरी गई है को बहा गया है उसके वालूम से डिवाइट कर देंगे तो निकलाएगा चलिए पेपर पर बताता हूं इसको अब करा एक कंटेनर है जिसमें कि आइसक्रीम फूल है और यह कंटेनर इतर से बन दें है कि इसका डियामेटर है वो 12 सेंटीमीटर है हें 12 सेंटीमीटर है और इसकी есь में कौन की तरह एसपर वाटार है यहां से नत्वी इसके यह के इतना है p कहलोब सेंटीमिटर और इसका उपर मौनिटेट हां इस तरह से है 있어 स्युखिर इस तरह से स्थ जम्हां से ट्री संटीमीटर हो गया को उनका भी और क्या करना इसमें इतनी आइसक्रीं भरी ओए इसका वॉल्यूम को अगर हम इसके बॉल्यूम से डिवाइट कर दें तो हमारे नंबर आप इस जो अकुण है है वो निकल लेंगे है ठीक है तो फॉर हम इसमें राइट करने में फॉर इनका बॉल्yum उर सब चीज़ें हब करने प्वार की पिक्राइटो टॉन्र टैंक है ना किन टेनर कि रॉर इंट कर दो टीनर कडेनर इसका volume फिन्डाट कर लिए volume इसका होगा पाई आर स्क्वाइर एच पाई आर की जगाए पर 6 का स्क्वाइर और इंटु एच जगाए पर 50 डाट कर लेंगे इतने क्यूबिक सेंटीमिटर इसका volume होगा ओके इधर जो है फॉर कॉनिकल पार्ट पार्ट इसका रेडियस होगा 6 by 2 यानिकी 3 cm रेडियस 3 cm हो जाएगा और हैट इसका कितना हो जाएगा हैट दिया हुए 12 cm ठीक है इसका volume क्या हो जाएगा इसका volume होगा क्या होता है 1 by 3 pi r square h ठीक है पाई इंटू 3 का square into h यहने की 12 कि इसको 3 4 या 12 भी खर सकते हैं ठीक है तो यह आ गया पाई एंटू 3 power 2 3 square into 4 इतने क्यूबिक सेंटीमीटर इसका volume हो गया ठीक है कॉनिकल पार्ट होगा अब हमीश्पेयर for hemisphere for hemisphere radius तो इसका जो hemisphere कब हो कितना है वो 3 ही हो जाएगा जितना उसका है उतना है इसका हो जाएगा 3 cm तो इसका भी हम volume find out कर ले इसका volume होता है 4 by 3 pi r cube है ना r कितना है हमापास 3 3 का cube कर देंगे कि इसको मैंसे राइट कर सकते हैं 4 into pi into 3 into 3 into 3 by 3 है ना 3 से 3 cancel हो जाएगा है तो यहां हम राइट कर सकते हैं कि फोर इंटू पाई और 3 के स्क्वार इंटू 3 स्क्वार इतने क्यूबिक सेंटीमीटर जो है इसका volume हो गया ठीक हमें क्या निकलना है number of जो कौन है वो निकालना है तो फिल्ड विद आइस क्रीम है ना तो हम यहां पर लाइट करेंगे number of कौन्स अ है अ है फिल्ड विद आइस क्रीम इस इकल टू बॉल्यूम आप कंटेनर अपन बॉल्यूम आप कौनिकल पार्ट फिल्ड बॉल्यूम आप इस्फेर इस्फेर है ना हेमिस्फेरिकल पार्ट अब रैट कर देंगे इसकी बैलू है वो पूट कर लेंगे तो इसका जो बॉल्यूम है वह यह है पाई इंटू सिक्स पॉबर टू इंटू फेप्टीन अब और में यह दिखिए दोनों का सेम यह है इसका यह है और इसका यह है सेम है दोनों का एक फोर इंटो पाई इंटू थ्री सक्वार और पिलस डूस है *** उपाय एंटू थ्री स्कॉर ठीज इस इकल टू पाई पाई इंटू सिक्स इंटू्क लेंगे और इंटू 15 इस्क्स देए इन यहाझ यह याँ यहाँ पे दिखिए नहोंन तो यह सब कामन ले लिया यहां बचा बन पिलस बन यह भी कामन आ गए इसकी जगा फिर बना गया और इसकी जगा पिलस बना गया अब यहां देखिए पाई से पाई कैंसल कर दीजिए इसको आधे और राट कर देंगे आधे 6 इंटू 6 इंटू 15 अपॉन 4 इंटू 3 इंटू 3 और इंटू 1 बन कितना हो जाता है 2 तू बन जा 2 तू 3 जा 6 तू 3 से 3 कैंसल हो गया थिरी टूजा शिक्स है ना और टू टूजा कहीना की रॉंग होगा है भई देखते हैं सॉलिट यहां पर हमने हमी स्पेर के बजाए यह जो है इस फेर का बॉल्यूम लगा दिया हमी सेर का बॉल्यूम होता है टू वाई थिरी के ठीक मिए ठिया रखेंगे यहां पर क्या जाएगा टू यहां पर होगी कि यहां पर भी टू आजाएगा उन्हापै इपने हमी सेर्टे यहां पर क्या लगा ना टू लगाना है पस अब तो यह सब रॉंग हो गया दोबारा साही करना पड़ेगा इदर के भी आपने जलो कामन हो सकता है इसी को यहाँ पर हम ठूंद लेने यहां पर कितना जाए गाट टू आ जाएक, तूर्द है यहां पर तू आ गया और यह तो सब कामन नहीं आ गया और यहां पर बनी आगा फिसिए भी आएगा यहां पर है अब बहुत कटिंग हो गई है फिर से एक बार में राट कर लेता हूं इसी को 6 x 6 x 15 अपन में यहां पर क्या आएगा टू कॉमन लिया हमने है न तो टू इंटू 3 स्कॉर को हम 3 इंटू 3 राट कर देंगे और 2 और 1 कितना होता है थिरी होता है तो आप देखते हैं थिरी तू बन्जा टू तू थ्री जा सिक्स थिरी एत फाइब याइड़ यह तो टैन आ आ गया यह एट यहांसर तो फाइली आड कर देंगे हैंस नमबर आप कॉन्स को फिल्ट बिस इसक्रीम इस इकल टू 10 ओक यह कुश्चिन आराम सो गया नेक्स्स दिखते हैं कि क्वेश्चिन नमबर 6 इस इस क्वेश्चिन में यह फैंड और करना है कि कितने कोई क्वेश्चिन मेल्ट की जाएं कि गलाए जाएं जिससे किवेश्चिक निंगी है तीन अम्हें नमबर आप कोई निकल नंबर कोई से निकलना पड़ बिएपर को समझाता हूँ इसको एक कूरें क्वेशन में हमसे कहा गया क्वेशन नमबर सिक्स में कि क्वेशन तो आप यह तरह का क्वेशन होता है यह क्वेशन जो है इसको मेल्ट करना है इस तरह से क्वेशन हुआ यह क्वेशन है इसको मेल्ट करना है कितने क्वेशन जो है एक कोवेड बनेंगे कुवेड का इस तरह का कोवेड कितने क्या हैं कितने समय रहे होंगे इसका क्या किई इसके गी सिरक्ल है कोई चैज नहीं होता है ठीए तो इसका जो है फिकनेस बगैरा दिया है और इसका डिया मितर दिया हैं तो हम इसके लिए राट करने पहले Cultural एक ओर बाइं नमबर आप निकालने के लिए क्या करना आपको इसके इसके बॉल्यूम को इसके बॉल्यूम से डिवाइट कर देंगे क्वाइन कम है ना वह क्वाइन का बॉल्यूम कम होगा बहुत छोटा सा है क्वाइन को पिगला कर यह बना जा रहे हैं तो हमें यह निकलना कि कितने क्वाइन पिगलाने पड़ेंगे तो यह इस तरह का बन जा है 1.75 cm तो इसका रेडियस केतना हो जागा 1.75 by 2 है ना सेंटीमीटर और इसकी जो ठिकनेस ठिकनेस दिया है ठिकनेस को हम एज कह सकते हैं वो दिया है 0.2 mm इसको सेंटीमीटर में चेंज करेंगे हम 2 by 100 cm क्योंकि इधर सेंटीमीटर में दिया हुआ है न तो यह 2 0 है तो यह आ जागा 0.02 cm आप देख लिए इसका बॉल्यूम इसका होगा सिलिंडरी कहला है तो पाई आरे स्वार लगा दीजिए पाई इंटू आरे स्वार यानी 1.75 by 2 का स्वार इंटू ठिकनेस यानी की एच 0 0.02 यह यह इतना करना ठीक है और इसका बॉल्यूम इसकी डामेंशन्स दी हुई है यहां पर आट करनें फॉर क्यों एड़ डामेंशन्स मतला लंबा ही चौड़ाई और लेंद प्रैड़ और हैट डामेंशन्स इसकी कितनी दिये हैं 5.5 cm x 10 cm x 3.5 cm यह बॉल्यूम में जाएगा ठीक है तो इसका बॉल्यूम जो होगा वह होगा 5.5 x 10 x 3.5 cm क्यूबिक सेंटीमीटर को है ऐसका भी क्यूबिक सेंटीमीटर है तो धीक अट्रों तो क्टेशन रएट करेंगे वैसे की बाल्यूम नम्बर आप क्वयंज है हां कि हमा का फंड़ करना नमबर आउम इसके सब्सक्राइब और जो कि पगला कर बनाया जा रहा वो पर किस्त टिवाइड कर देंगे एक क्वाइन के बॉल्यूम से कि बॉल्यूम आफ कोई यह ध्यान रखें जब भी कुछ किसी से पिगला कर बना जा रहा है नंबर निकलना है तो समझिए यह डिवाइड ही करना है ठीक है डिवाइड करके नंबर आप जो चीज है वो निकलाएगी यहां पर बॉल्यूम कोई लिखेंगे यह 5.5 इंटू 10 इंटू 3.5 अपॉल में इसका बालू में यह पाई की बालू राट कर लो 227 इंटू यह कितना है 1.75 वाइड कर दीजिए 1.75 अपॉन 2 क्यूंकि इसको लगा हुए है ना और इंटू 0.02 इसको सॉल्ब कर लीजिएगा देखो यहां पर चलिए चोड़ो यह जो थार्ड 2 इंटू 1.75 इंटू 1.75 इंटू 1.75 इंटू 0.02 और यह थार्ड डिजिएट है यह उपर राट कर लीजिए 7 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 ओके इस तरह ऐसे करना आए आप क्या करना है यह जो है डैसीमल हटाएंगे तो इधर टू 0 बढ़ जाएंगे आप्र टू आप 5 5.5 5.5 4 होता है इतना 22 है न और यह है और डैसिमल कट कर लीजी यहां से 1 डैसिमल और कट कीजिए 2 0 बढ़ जाएंगे ठीक है यहां पे 0 बढ़ा के फिर यहां पर 2 के बाद हो यहां डैसिमल से डैसिमल कैसिल कर दीजिए 175 तूजा इतना वता 350 तू बजा 2 तूजा 4 तू बजा 2 तूजा 10 okay after that 5 बजा 5 5 बजा 2 तूजा 15 5 फ़चे 25 फिर 7 पपजा और 5, 4 या 20 यह ना स्वरी डियर थोड़ा सा रॉंग हुआ यहां पर एक्चुली यह जो है ना 10 cm होते हैं 10 cm होते हैं 10 से डिवाइड करेंगे तो यह 0.2 आएगा यहां पर 0.2 बागी यह रॉंग हो गया यह यहां पर 0.2 यहां पर बंजीरो बैसे अट जाएगा एक्च्रा लगे ना बंजीरो तो यह कितना आगया 400 लास्ट ने फाइनली आंसर आट कर दीजिए नंबर आप कोईन्स इस इकल टू फाइनली अंसर आयागा ठीक है यह भी अराम सब्सक्राइब नेक्स्ट की तरफ चलते हैं क्वेश्चन नंबर सैबने आप सिलेंड्री कल बकेट 32 सेंटीमेटर हाइंड बेद रेडियस आप बेस 18 सेंटीमेटर इस फिल्ड बिद सेंट एक बकेट है जो 32 क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि एक स्लेंड्री कल बकेट है इस तरह की यह बकेट है है स्लेंड्री कल इसकी हैट हमें गेवन है और इसका रेडियस है वह भी गेवन है कि कर deste यहां से यहां तक करिए यह 18 सेंटीमेटर है एक हाट है वह थरठीटर सेंटीमेटर वह है जो आए गंजि को स्षाइव hazard पूलब सेंडडी सेंड़ लुबकाई गई यह एक बन गया ऍप्रेंड बन गया ठीकर वे यह थे अबाना टिवीक पना है को इस तरह से कि इसका जो है दिया हुआ है हमें हैड दिया है किटना 24 cm इसका हाट 24 cm दिया है इसकी रेडियस हमें निकलनी है और इसकी सिलेंट हाट निकलने के लिए क्या करेंगा पहले जिस तो find out की करनी पड़े गजी है तो यह दो चीजे हमें निकालनी है तो यहां पर रायट करने है इसमें भी ऐicer खेला एक है जतनी सेंड भरी होगी उतनी यहां पर ऊसका Wonderful दूसर्मस करें बड़ेस है उसका और हईट कितना है 32 संटीमीटर इसका निकल दीजिए इसका बॉल्यूम हो जागा पाई आर स्वाइर एच आर कितना है 18 का स्वाइर कर देंगे इंट्व एच थर्टी टू कि इतने क्यूबिक सेंटीमीटर जो है वो इसका बॉल्यूम होगा बकेट का अब यहां पर राट करेंगे फॉर कॉर्निकल हीप इसका जो हैट है वो 24 सेंटीमीटर है ठीक है और राट रेडियस इसकी महान लेते हैं इस इकल टू आर अपो जट यह आर है तो इसका जो बॉल्यूम है वो क्या हो जाएगा इसका बॉल्यूम होता बन बाई थिरी पाई आर स्कॉयर आर की बालू नहीं दिये और इंटू एच यहनिकी 24 थिरी 8 यह 24 इसको हम कह सकते हैं 8 पाई आर स्कॉयर इतने क्यूबिक इसका बॉल्यूम हो जाएगा ठीक है according to the question volume of this is equal to volume of this यहनिकी हम राइट कर सकते हैं volume यह राइट कर लिए पहले according to question volume of heap is equal to volume of bucket volume of heap यह है एट पाई आर स्कॉयर is equal to volume of heap यह है पाई इंटू 18 इंटू 18 तू टाम्स राइट कर लेंगे इंटू 32 यहां स्कॉयर था इस वज़े टू टाम्स राइट कर लिए ठीक है पाई से पाई कैंसल हो जाएगा एट इदर ले आएंगे और इसकार इंटू तू के राइट कर दो एट इन्टू इंटू फोर को राइट कर सकते टू इनुटू इसका एक पहर बना इक two square है ना इनका square एकटा कर सकते हैं इसको हम ऐसी ही राइट कर सकते हैं इसको हम एसी भी राइट कर सकते हैं 18 to 36 का square ठीक है square से square cancel हो जा गा radius is equal to 36 cm तो एक answer यह आगया अब हमें क्या निकालना है L is equal to होता है radius वह स्कार प्लस आरे स्कार है ना तो इसका और आ गया 36 स्कार और हैट पहली से दिया हुआ था 24 का स्कार यह रड़ करेंगे इसका जब 36 ऐसको जब आड करिंगे इसके जब फैक्टर करेंगे के हैं तो ऑजागा 12 का मार्न थैर 15 तो नहीं बनेगा Doroth का फिrichtonकार करेंगे है हाट और फैनली-ट कर देंगे हाइलाट करके last में hence radius of heap is equal to radius कितनी आया थी 36 cm एक आंसर यह आया and height of and slant height of heap is equal to 12 under root 13 cm इतने cm जो है इसका slant height हो गया ठीक है तो दोनों अंसर आपके आ गया तो यह question आराम से बन गया next question दिखते है question no.8 water in canal 6 meter wide and 1.5 meter deep is flowing with the speed of 10 km per hour how much area will it irrigate in 30 minutes if 8 cm of standing water is needed actually एक canal है जिसमें जिसकी width है wide वो 6 meter है और उसका depth 1.5 meter है वो flowing कर रही है बहर ही है उसकी एक speed है 10 km per hour वो water तो लगातार चल रहा है तो थर्टी मिनट तक चलेगा उतनी ही वो उस water की releasing water की length हो जाएगी वो ही volume हम निकालेंगे उसका तो उससे क्या है खेत की irrigate irrigation हो रहा है खेत का उसमें खेत में 88 cm extending water चाहिए तो थर्टी मिनट में कितना खेत irrigate हो जाया कितना एरिया की irrigation हो जाएगी वो हमें निकालना है चलिए paper बना के समझाता हूं question number 8 बहुत ही important है canal बहर है इदर को ठीक है canal जो है इस form होती है यह इदर को water जा रहा है इसमें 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 थर्टी मिनट में कितने खेत इरिगेट हो जाएगा तो देखेत का एरिया होता है और उसके जो खेत में बाटर चाहिए भी वो कुछ थोड़ा बहुत बता रहा है कि इतने एट सेंटीमीटर एट सेंटीमीटर ऊपर चाहिए ना इसमें आप बाटर भरते हैं तो थोड़ा बहुत पानी तो भरता है वो एट सेंटीमीटर बाटर सेंटीमीटर बाटर इसके उपर भरत होगे तो यह को वार्टिकल फोग मका हो जायेगा ठीक है यानि एरिया और बाटर की मृटिपिलाई क्या होगा है इसका एरिया कि इंटू जो बाटर की वह जो है इस्ट है वो वह एट सेंटीमीटर है यह तना इसका वॉल्ई खेत का पॉल्यूमा क्या ? भाइब जो यह है इसकी बिर्थ दीये यह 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 देखिए यह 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 बिर्थ फाइव सकते हैं यह बंप्वाइब भाइड करें यहां तक कि हम यह लगातार चल रहा है तो यह बाटर की जो लैंथ होगी 30 मिनिट में 30 जतनी भी लैंथ के ओवरीट की फॉर्म में जितना लैंथ का बद्रीज हो जाएगा उतनी कैनल तो वही बद्र का बालूम निकालके उतनी छेतमें प्रिखेट हो जाएगा यिली उतने वालियूम का व वूटर मुंद का ऑड़ wen उसके इसलैकने करके और इसकी जंद न्यांद देकिलिए तो और रेहली लैंथ यह आप रिलीज तीक तो तो स्पीड इंटू time होता है जो यह इन्ठ होती है तिस्टेंस से हम कहते हैं तो स्पीड है 10 km तो 10 km पर आर इंटू 30 मिनट तो यह हो जाएगा इसको 10 km है इसको मीटर में कर लेंगे 20 km में 20,000 मीटर होते हैं और इसको बन आवन मिनट कितने होते हैं 60 इंटू 30 यह हो जाएगा ठीक है तो यह 0 से 0 कैंसिल कर दीजिए 3 से 625 जा कितना आगया 5 बन जाएव इतने मीटर जो है लैंट हो गई बाटर की ठीक है तो हम यहाँ पर निकालेंगे बाल्यूम ओफ रिलीजड बाटर इन 30 मिनट 30 मिनट में कितना बाटर जो है वो बहे जाएगा इसे स्पीड से तो क्या हुआ जितना इसकी ब्रैथ है और यह ब्रैथ है और यह बाटर यह सब मल्टिप्लाई हो जाएगा ठीक है यानगी 5000 मल्टिप्लाई 6 मल्टिप्लाई 1.5 इतने क्यूबिक मीटर पानी बहे जाएगा ठीक है अब यहाँ पर हम निकालेंगे बॉल्यूम ओफ फील्ड इसमें थोड़ा सा एल और भी हमें एरिया निकालना तो एरिया इरेट कर लीजिए एल इंटू बी इंटू एच होता है एल इंटू इंटू होता तो उसकी एकवर में एरिया रैट कर लेंगे ठीक है इसका जो ब्रैथ है वो इसकी जो हैट अप बाटर की वह 8 सिंटी मीटर को में मीटर में inar आप देखिए इसका एरिया और इसका लुब होगा ना कि wood का बॉल्यूम और इसका वाल्यूम यह रिलीज़ बाटर है वहीत होगा ना एक ही होगा ठीक है तो हम रोग राइट करेंगे बाल्यूम आफ फील्ड इस इकल टू बॉल्यूम आफ रिलीज़ बाटर यहां राइट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टूद अ क्वेस्चन बहुत ही इंपोर्टेंट क्वेस्चन है यह वाला क्वेस्चन हो इससे आगया वाला लगवाग मिलते चुलते हैं बॉल्यूम आफ क्या राइट करना है यहां पर रिलीज़ बाटर ठीक है अब बॉल्यम आफ फिल्ड क्या है एरिया इंटू 0.8 जीरो पाइंट जीरो एट है सोरी बॉल्यम आफ रिलीज़ बाटर है यह यह फाइप थाज़ेंट इंटू 6 इंटू 1.5 ठीक है हमें क्या निकलना एरिगेटेट एरिया तो अब एरिया रोक लीजिए अपर ए एट एधर बन जीरो और बढ़ा लीजिए तभी यह डैसिमल से डैसिमल कैंसल हो जाएगा तो थीजा टू फोर जा पोर सी कैंसल करते पोर बन जा फोर फोर टू जा टैन फोर फाब जा टून्टी इनका जब मल्टिप्लाइग करेंगे आप तो यह 56,000 वह फाब लैक 62,500 क्यूबिक मीटर क्यूबिक स्कॉर मीटर इतना एरिया आए एरिया किसमें आता है स्कॉर में और लास्ट में फार्निली आंसर राइट कर देंगे हैंस एरिगेट एरिया एरिगेट एरिया है यतने पानी भर जाएगा वो और फील्ड वाइक कैनल के दौर जो भी एरिगेट एरिया हुआ है वो कितने टाइम है इन 30 मिनट्स कि हैंस एरिगेट एरिया और फील्ड वाइक कैनल इन 30 मिनट्स यह फाइनली आंसर इस तरह से राइट करना है कि इस इकल टू पाइब लायक 62,500 स्कॉर मीटर इतने स्कॉर मीटर एरिया एरिगेट होयागा एट सेंटीमिटर पानी जो है उसकी पानी भी चड़ रहागा इत सेंटीमिटर फ्रॉमा कैनल इंट्वा सिरेंडर टैंक इन हर फिल्ड बिच इस तैन मीटर इन डियामीटर एंड टू मीटर डीप इफ वाटर फिलोज थिरो दा पाइप एट रेट आप 3 किलो मीटर पर आर इन हाव मुच टैम बिल टैंक भी फिल्ड एक पाइप लगाया है सबसे अपने एक टेंक कि खेत में कि टैंक का फिल करना है तो बातर बातर इसका फिलोड के बाटर बना के चीतर को शेप सबसेंगर जाता हूँ आफिए को यह कहाँ है कि किस तरह का एक फार्मार ने टैंक लगाया है कि एक को शेंट्रीयकर टैंक लगाया और यह लगाया है यह कैनाल फाइफ लगाया है तो ऑसके सटींटी मीटर तीया है है कि अभी खेत में एक टैंक है इसका इस तरह से यह इक टैंक है इसird大 करना कि इसको फिल करना है वो टू मीटर है तो हमें यह निकलना है कि यह कितने समय में कितने टैम में भर जाएगा जब कि स्पीड ऑप बॉर्टर क्या है थिरी किलो मीटर पर हार ठीक है स्पीड बॉर्टर की यह तो यहां पर लेट कर लेंगे लैट डायम टेकन लिक तो फिल टैंक लिए को टीटी मिनट मान लिजे ठीक है कुछ भी मान सकते हैं एक्सव जएड मान लिजे एतने मिनट में जो है बार टैंक भर जाएगा यह ठीक है तुझे लैंद क्या होगी इसका इसके जो लैंद है ना बाटर की तुरी बाटर फिलो तो जो बाटर होगा वो बाटर फिलो जो थरी किम्मोंटर पर आर की स्पीड से बहरा है उस बाटर फिलो पार हमें Barrel निकालना पडएगा तो बाडर की बाटेश्ट लैंथ निकालना पड़ेगी कितनी दूर तक यह जा सकता था है इस साइज का तो अगर लगातार चल रहा है तो इस स्पीड से कितना लंब लाया जाता तब यह टैंक फूल भर जाता है तो माल यह टी टाम्स जो है उतना बाटर रिलीज हो जाएगा यतना हम सोच रहे हैं तो यहां पर हम राइट करेंगे लेंट आप रिलीजड वाटर कि लेट लैक्त गीन तो अब रिलीजड वाटर लैक्त नहीं करनी है जया एक एंट टी मिनट कि इसको 먹는 कि This न इस तरह से जैसे उसमें किया था जैसे इस से पहलेवाले क्षिटन में किया था सेम बैसें जीरो से 0 कर दिजे यह 50 तो यह कितना जाएगा फिप्ट्रु टी ट्यू अब हो जाएगी उस बडर की ठीकर आफ हम निकालेंगे इसका जो रेडियेस से रेडियस आप गडियेस आ 20 by 10 cm 20 by 2 is equal to 10 cm इसको हम मीटर में चेंज कर लेंगे कि इसके डाइमेंसेंस वो मीटर में है तो 100 cm का 1 मीटर होता है 100 से डिवाइट कर देंगे इसको 0 से 0 कैंसेल हो जाएगा इसको हम बन बाइट है या 0.1 पाइट करेंगे आज और बॉल्यू मोथ रिलीजड बाटर कितना बाटर रिलीजड होजाएगा इन टी मिनट्स है ना टाइम हमने टी माना है पाई आर स्क्वाइर पाई आर स्क्वाइर यानि जीरो पाइंट बन गी स्क्वाइर इंटू जो बाटर की टी टाइम में लेंध बन रही वो 50 टी यह राट करें इतने क्यूबिक मीटर बाटर रिलीज हो जाएगा ठीक है अब हमें यहाँ पर क्या फाइंड आट करना है जो है रेडियस आप टैंक टैंक की रेडियस है टैन वाइट टू टैन मीटर डाय मीटर ना टैन वाइट यानि फाय मीटर और इसकी जो डैप्त है डैप्त का मतलब यह हाइड वो है टू मीटर तो इसका बॉल्यूम आप टैंक क्या होता है पाई आर स्क्वाइर यानि की फाय का स्क्वाइर इंटू एट डैप्त वो टू इतने क्यूबिक मीटर बाटर जो है आ जाएगा उसमें ठीक है तो इसका बॉल्यूम इस इकल टू रिलीज वाटर वोल्यूम यह राट करनेंगा अक्वर्दिंग तो टू इसका बॉल्यूम आप रिलीज वाटर इस इकल टू बाली मॉप टैंक तो बाली मॉप रिलीज वाटर है हमारे पास यह पाई इंटू 00.12 टामस रिला ट कर लेंगे उसका यह है ंटू फाई युन धी निकालना गिने है पाई से पाई § कैंसल कर दीजिएं की बैदुन Nजालने टि गल टू आट कर लेंगे यह चीज़े मुल्टिप्लाइगे सब डिवाइड में आगए डैसिमल कट करो एक 0 बढ़ जाए जीरो से 0 कांसिल कर देंगे और 5 फोर्जा 20 25 25 फोर्जा बन हंद्रेट ठीक है तो बन हंद्रेट मिनट्स में जो है टैंक फूल हो जाएगा तो यहां पर राइट कर देंगा फानली आंसर हेंस कि टाइम कि टेकन टू फेल दा टैंक इस इकल टू हंद्रेट मिनट्स इसको बैसे करके राइट कर सकते हैं आवर बना के ठीक है इस तरह से यह इसका फैनली आंसर होगे और यह एक्सराइज आपकी कम्प्रीट हो गई है आप जो है वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों में तूसरी चीज़ यह है कि अगर हैं आपने चैनल सबस्क्राइब नएं किया है कि इस भार हमने पूरी ncrt और यॉइंस चैप्टर की और exercise भी खरा है वह इसके लिंक हम इने description में दे दिया आप उसको चेक कर लें ठीकिए और इसको सबस्क्राइब करने अगर आप नए हैं तो सबस्क्राइब कर तो क्या होगा कि आपके सबको सारी वीडियो फिर देखने लगेंगी जो भी आपको चाहिए हो उसको के लिए करके आप तुरहंत देख सकते हैं थैंक यू फार वाचिंग